नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त संतोष बिश्नोई एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं GuruGyan Publication के यूट्यूब चैनल पर। RAS Pre परीक्षा हो चुकी है और आंसर की यानी एकदम 100% सटीक आंसर की लेकर के आपके सामने हाजिर हूं। प्रत्येक क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे, राइट आंसर है उसकी बात करेंगे और कुछ डाउट वाले क्वेश्चन है जिन पर अभी भी आपको शंकाएं हैं वो सारी शंकाएं भी मैं इस वीडियो के माध्यम से आपकी दूर कर दूंगा। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज के इस वीडियो के आंसर की वाले वीडियो के पहले क्वेश्चन से। और पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है। पहला क्वेश्चन है, मौर्यकालीन मूर्तियों में मणिभद्र यानी यक्ष नाम से अंकित मूर्ति किस प्राचीन स्थान से प्राप्त हुई है? दोस्तों चार ऑप्शन आपके सामने हैं। नोह ये भरतपुर में है, परखम ये उत्तर प्रदेश में है, झींका नागरा और बेसनगर। दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर दो परखम होगा। ये मथुरा यूपी में पड़ता है, जहां पर मणिभद्र यक्ष नाम से, दोस्तों आपने सुना ही होगा यक्ष और यक्षिणी हमारे भरतपुर में भी मिली है, लेकिन दोस्तों ये जो मणिभद्र वाली यक्ष की मूर्ति है ना, ये उत्तर प्रदेश के मथुरा में परखम में मिली है। उत्तर नंबर दो राइट आंसर है। दूसरा ऑप्शन है बखनाथ जी, संतदास जी, जगन्नाथ दास जी, मागोदास जी नामक संतों का संबंध निम्नलिखित में से किस संप्रदाय के साथ संतों से है? पहला है लालदासी संप्रदाय, दूसरा है रामसनेही, तीसरा है जसनाती और चौथा है दादू। दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर चार दादू पंथ होगा। हम सब जानते हैं कि दादू पंथी लगभग बावन इनके चेले थे, इनमें से चार चेले आपके सामने हैं, बखनाथ जी, संतदास जी, जगन्नाथ जी, मागूदास जी। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर चार होगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, सेंट्रल इलेक्ट्रोकेमिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट की स्थापना अलप्पा चेटियार, डॉक्टर शांति स्वरूप भटनागर एवं पंडित जवाहरलाल नेहरू के प्रयासों से कहां और कब की गई? दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर दो होगा, कराईकुड़ी उन्नीस सौ तिरपन में इसकी स्थापना हुई थी, अर्थात उत्तर नंबर दो बिल्कुल सही जवाब है। चार नंबर क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है। दोस्तों थोड़े दिन पहले आरपीएससी ने हेडमास्टर का परीक्षा कराई थी, उसी में भी ये क्वेश्चन आया था। हाँ, इतना है कि उसमें थोड़ा सा ऊपर नीचे क्वेश्चन था, तो क्वेश्चन यही सेम था। क्वेश्चन दोस्तों रिपीट बहुत हुए हैं, आ, लेकिन इस बार युगम वाले क्वेश्चन ज़्यादा आए हैं, जिनको मिलान करने वाले। इस वजह से बच्चों को लगता है कि बहुत ज़्यादा कठिन पेपर है। हाँ, मैं ये भी कह सकता हूँ कि पेपर तो लेवल का था, बहुत ही अच्छे लेवल का पेपर था। ऐसा नहीं है कि मुंह उठा के जाए कोई भी उत्तर कर दे, ऐसा नहीं है। बहुत मेहनत करनी पड़ती है तब जा कर के सही होते हैं क्वेश्चन के उत्तर। चलिए दोस्तों, इस क्वेश्चन का उत्तर क्या होगा? गागरोन का युद्ध हम सब जानते हैं कि पंद्रह सौ उन्नीस का है, और सारंगपुर का युद्ध हम जब जानते हैं कुंभा वाला चौदह सौ सैंतीस का है, और सुमेल पंद्रह सौ चौवालीस और साहिबा का युद्ध इकतालीस बयालीस है। तो इस प्रकार से मिलान करेंगे तो दोस्तों उत्तर नंबर चार बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है। दोस्तों एक तरफ किताबों के नाम है, दूसरी तरफ लेखक का नाम है, हमें छांटना है जो गलत है।
असुमेलित कौन सा उसे छांटना है। दोस्तों नेह तरंग, नेह तरंग नामक किताब सवाई प्रताप सिंह की नहीं है। दोस्तों ये बुद्ध सिंह हाड़ा की किताब है। आरपीएससी ये क्वेश्चन बहुत बार पूछ चुकी है। नागदमन सायाजी झूला की किताब है, रणमल छंद श्रीधर व्यास की है और भाषा भूषण जसवंत की है। दोस्तों जसवंत सिंह मारवाड़ के राजा थे, इन्होंने तो बहुत सारी किताबें लिखी है जिनमें भाषा भूषण बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर क्या होगा? नेहतरंग सवाई प्रताप सिंह। तो हमारे इस क्वेश्चन के हिसाब से उत्तर नंबर दो होगा, दो नंबर के अंदर एक नंबर ऑप्शन। तो इस प्रकार से पांच नंबर क्वेश्चन का उत्तर नंबर दो राइट आंसर होगा। चलिए छठा क्वेश्चन आपके सामने विजयनगर साम्राज्य का क्वेश्चन है। निम्न कथनों पर विचार कीजिए, दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन करें। कथन नंबर एक, विजयनगर के शासक कृष्णदेव राय ने अमुक्ताल्यांदम ग्रंथ की रचना की। दोस्तों ये बिल्कुल सही बात है। कृष्णदेव राय कहते हैं कि विजयनगर साम्राज्य के बहुत ही प्रसिद्ध राजा हुए थे और कृष्णदेव राय ने अमुक्ताल अमुक्ता माल्यंद नामक ग्रंथ की रचना की थी। ये तमिल भाषा का ग्रंथ था और कृष्णदेव राय को आंध्र भोज के नाम से जानते हैं, है ना। और तीन नंबर है दरबार में अल्लासानी पेडूना। दोस्तों ये बहुत ही साहित्यकार की दृष्टि से देखा जाए तो आ, बहुत ही शानदार साहित्यकार था अलसानी। कहते हैं कि इसको संस्कृत भी आती थी और तमिल भाषा भी आती थी। इस प्रकार से ये तीनों ही राइट है। दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर चार होगा, तभी सभी कथन सही है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है। दोस्तों एक तरफ लोक वाद्य यंत्र है तो दूसरी तरफ प्रख्यात कलाकार है, यानी वाद्य यंत्र को बजाने वाले कलाकार की बात करेंगे। दोस्तों कल परसों जब मैं लाइव क्लास ले रहा था, मैं बपंग और नड़ की बात कर रहा था, अलगोजा के बारे में तो क्वेश्चन ही आया था दोस्तों रामनाथ चौधरी का। तो मुझे लगता है कि आपको दस दिन पहले यदि क्वेश्चन आया है और आज फिर क्वेश्चन आया है तो गलत नहीं होना चाहिए था। दोस्तों आपको याद होगा कि बपंग के बारे में हम बात कर रहे थे तो जहूर खां मेवाती है और मेवात क्षेत्र के खास तौर से दोस्तों जोगी जो लोग होते हैं वो बजाते हैं, लेकिन यहाँ पर जहूर खां मेवाती को बपंग का जादूगर कहते हैं। नड़ की बात करें तो जैसलमेर के हैं करणा भील। और अलगोजा की बात करें दोस्तों, अलगोजा वैसे सुशीर वाद्य यंत्र है, सेनाई का छोटा रूप होता है। और अलगोजा दो दो तरीके से बजाया जा सकता है, एक तो सुशीर वाद्य यंत्र है, एक नाक से भी बजाया जा सकता है। तो नाक से बजाने का श्रेय जाता है रामनाथ चौधरी को। दोस्तों नाक से भी बजाया जा सकता है, नाक से फूंक मार के, और रामनाथ चौधरी का यही क्वेश्चन सेम रिपीट हुआ था, आरपीएससी ने पूछा था। दोस्तों पुराने क्वेश्चन GuruGyan Publication पर महामैराथन जो वीडियो है उसने आज सभी लोगों के लिए बहुत ही बड़ा काम कर दिया कि पुराने क्वेश्चन का संकलन मेगा वीडियो के माध्यम से दिया था और हूबहू क्वेश्चन आए हैं। देख मैं बोलता जा रहा हूं, आप सुनते जाइए और मेगा जो मैराथन वीडियो है उसमें आप इनको मिलान करते जाइए। दोस्तों यहाँ अलगोजा की बात हो गई है। खड़ताल की बात करें तो सदीक खां मांगणियार है, जैसलमेर के हैं। खड़ताल तो आप जान गए ही होंगे, ठीक है। चलिए दोस्तों तो इस प्रकार से ये मिलान कर दिया, उत्तर नंबर एक बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस की स्थापना बेंगलुरु में कब और किन के प्रयासों से हुई? चार ऑप्शन आपके सामने, उत्तर नंबर तीन राइट है, जमशेदजी टाटा उन्नीस सौ नौ। दोस्तों यही है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस के संस्थापक, उत्तर नंबर तीन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नौ नंबर क्वेश्चन। दोस्तों नौ नंबर क्वेश्चन बहुत सारे स्टूडेंट को गोल कर दिया एक मैं कह सकता हूँ साधारण भाषा में, क्योंकि राजस्थान की रीति रिवाज दोस्तों, राजस्थान की रीति रिवाज राजस्थान की कला संस्कृति का एक अभिन्न हिस्सा है। इन अभिन्न हिस्सों में से बहुत सारे क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं, जैसे आणो, एक सामान्य राजस्थानी भाषा का शब्द है आणो। आणो का मतलब होता है कि जब शादी होती है तो दूसरी बार जब दुल्हन को लेने जाते हैं, दुल्हन को लेने जाते हैं तो उसके लिए शब्द यूज किया जाता है आणो। तो उत्तर नंबर चार सही है, ठीक है। तो बाकी दोस्तों कोई मतलब ही नहीं है, जल झूलनी एकादशी का पूजा, कुआ पूजन कोई मतलब नहीं है, और दुल्हन के परिवार द्वारा वर की बारात का डेरा देखने जाना, इसका भी कोई मतलब नहीं है। तो इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर चार बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, एक आसान सा क्वेश्चन था, कुछ नहीं करना था आपको, लाहौर षड्यंत्र केस को राजगुरु से जोड़ना है। जैसे ही आप राजगुरु से जोड़ोगे, यानी दो नंबर ऑप्शन को चार नंबर के साथ जोड़ते ही आपका उत्तर आ जाएगा। उत्तर नंबर क्या आ जाएगा देखो दोस्तों, यानी बी में चार, बी में चार केवल और केवल तीन नंबर ऑप्शन में है, बाकी सारे सही अपने आप हो रहे हैं। देखो एक में तीन हावड़ा षड्यंत्र केस किसका है दोस्तों, जतीन्द्रनाथ का। उसके बाद में बी के अंदर चार लाहौर षड्यंत्र केस राज राजगुरु का है, और उसके बाद में है दिल्ली षड्यंत्र केस, ये है अमीर चंद का, और डी में दो यानी अलीपुर षड्यंत्र केस के अंदर अरविंद घोष जुड़े हुए हैं, उत्तर नंबर तीन होगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने, टोटी। दोस्तों टोटी जिसे स्थानीय भाषा में बूजड़ी भी कहते हैं, है ना, ये क्वेश्चन भी आ चुका है। टोटी कान का आभूषण होता है, ठीक है, और मैंने कई बार आपको पढ़ाया है जब कान के आभूषण हम देखो, थोड़े दिन पहले की बात है, एक क्वेश्चन आया था पीपल पत्ता, है ना, और उसी के साथ मैंने आपको टूटी भी पढ़ाई थी। मैंने बोला ये टूटी है ना, इसको बूजड़ी भी कहते हैं स्थानीय भाषा में, ये क्वेश्चन रिपीट हो सकता है। आज ये फिर क्वेश्चन आपके सामने आ गया है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है दोस्तों, एक शानदार क्वेश्चन, इसमें आपको कुछ नहीं करना था, दो शब्द याद करने थे। यदि आपको पता है कि यव का मतलब जो होता है और गन्ने का मतलब दोस्तों आपको इक्सु, क्योंकि इक्सु शर्करा होती है जो कि गन्ने से बनती है, सब जानते हैं, तो आप देखो मिलान करेंगे, एकदम आसान सा क्वेश्चन है दोस्तों। ब्रीवी, उसके बाद में मुदंग और यव और इक्सु, यहाँ यव को मिला दीजिए जो के साथ दोस्तों, यव का मतलब जो है और गन्ने के साथ में इक्सु मिलाएंगे, उत्तर नंबर दो बिल्कुल सही हो जाएगा। एक आसान सा क्वेश्चन है दोस्तों, ये ऐसा नहीं है कि आसान है, ऐसा है कि जो पढ़ने वाला है उसके लिए आसान है, नहीं पढ़ने वाले के लिए तो गोल हो जाएगा, उसको समझ में ही नहीं आएगा यव क्या होता है, मुदंग क्या है। इसका मतलब कहीं ना कहीं आपने यदि पढ़ा है चार में से कोई दो चीज़, जैसे यव पढ़ ली या गन्ना पढ़ लिया, तो कहीं से कहीं से आपको मिलान वाली चीज़ें मिल जाती है जहां से आपका क्वेश्चन राइट हो जाता है। चलिए इस क्वेश्चन के बाद अगला क्वेश्चन आपके सामने है त्योहार। दोस्तों एक आसान सा क्वेश्चन है, बूंदी की कजली तीज। दोस्तों आज से तीन दिन पहले जब मैं आपको पढ़ा रहा था तो मैं चर्चा कर रहा था कि कजली तीज के बारे में, क्योंकि मैंने आपको GuruGyan Publication के टेलीग्राम चैनल पर एक क्वेश्चन दिया था कि बूढ़ी तीज यानी जिसको हम सातुड़ी तीज भी कहते हैं, कजली तीज भी कहते हैं, वैसे कजली तीज तो बूंदी में मनाई जाती है। दोस्तों ये जो तीज है ये भाद्रपद की कृष्ण पक्ष की तृतीया को मनाई जाती है। ये क्वेश्चन था मेरा और ये का ये सेम रिपीट हुआ है, तो इस प्रकार से इसको इससे मिला मिला दीजिए। होली तो सब जानते ही हैं, होली फाल्गुन पूर्णिमा होती है, और पर्युषण पर्व दोस्तों ये जैन धर्म का पर्व है, भाद्रपद महीने में मनाया जाता है। गणगौर आप जानते हो चैत के महीने में, तो मिला लो अपने आप सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत ही गजब का क्वेश्चन, समाचार पत्र मजहरूल सरूर कहाँ से और कब से प्र, प्र, प्रकाशित हुआ? दोस्तों आपको याद होगा मोहम्मद हादी, आप जानते होंगे, मैंने आपको बताया था मेवात के अंदर जो आंदोलन चला था वो चलाया था मोहम्मद हादी ने, और उस क्वेश्चन के साथ मैंने आपको बताया था कि अठारह सौ उनचास में राजस्थान के अंदर पहली बार मजहरूल नामक सरूर जो अखबार है वो निकला था, वो अठारह सौ उनचास में भरतपुर से। मैंने ये बात भी आपको बताई थी, यदि आपने नहीं पढ़ी, नहीं याद है तो मैं कुछ नहीं कर सकता। चौदह नंबर क्वेश्चन का उत्तर नंबर दो होगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन कौन से जैन सिद्धांत के धर्म है? दोस्तों जैन जैन धर्म की बात करें तो अनेकांतवाद है और स्यादवाद है, ये दो ही है, बाकी नहीं है। तो इस प्रकार से उत्तर नंबर तीन हो जाएगा, एक और चार। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, उस क्रांतिकारी महिला का नाम बताइए जिसने बिजोलिया किसान आंदोलन में भाग लिया और उसे गिरफ्तार किया गया। उन्नीस सौ तीस के सत्याग्रह और उन्नीस सौ बत्तीस के सविनय अवज्ञा आंदोलन में भाग लिया और जेल गई। दोस्तों दो बार जेल गई थी ये महिला, नाम है रमा देवी। रमा देवी के बारे में जितना बताया जाए उतना कम है। मेवाड़ की थी, कहते हैं कि पंडित लादूलाल जोशी जी की पत्नी थी और सबसे पहले उन्नीस सौ इकतीस के अंदर बिजोलिया किसान आंदोलन में हिस्सा लेने गई, तब इनको गिरफ्तार कर लिया गया और जेल में डाल दिया गया। उसके बाद में उन्नीस सौ इकतीस और बत्तीस के अंदर जब देश भर के अंदर सविनय अवज्ञा आंदोलन चल रहा था तब रमा देवी भी सविनय अवज्ञा आंदोलन की हिस्सा बनी थी और बाद में इनको गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया गया। उत्तर नंबर दो रमा देवी होगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान कनक कनकलता बरुआ, दोस्तों कनकलता बरुआ एक कन्या ने जनता का जुलूस निकाला था और पुलिस की परवाह न करते हुए थानों में घुसने के प्रयास में गोली खाई थी और यह घटना किस स्थान से? दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर चार ऑप्शन ऑप्शन आपके सामने है, कोरापुर, सोनितपुर, मिदनापुर और गोपुर। इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर चार गोपुर होगा। उत्तर नंबर चार बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, आहड़ सभ्यता। दोस्तों आहड़ सभ्यता सभ्यता के बारे में निम्न कथनों पर विचार करें। आहड़वासी तांबा गलाना जानते थे। दोस्तों सबसे पहले तो आपको बता देता हूं कि राजस्थान के अंदर ताम्रयुगीन सभ्यता जो है, सबसे पहले हम बात करते हैं गणेश्वर की, जिसको हम ताम्रयुगीन जननी कहते हैं, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों हम बात करते हैं आहड़ की। आहड़ में भी तांबे के बहुत सारे औजार मिले हैं, तो सीधी सी बात है जब औजार बने कैसे, तांबा गलाओगे तभी तो बनेंगे। तो तांबा गलाने की भट्टियां दोनों जगह मिली है। तांबा गलाने की भट्टी मिली है आपके वहां पर आहड़ में, और तांबे गलाने की भट्टी आपके गणेश्वर में भी मिली है। तो तांबा गलाना जानते थे, सीधी सी बात है, आहड़ हो चाहे गणेश्वर हो दोनों। तो पहला ऑप्शन तो राइट हो गया, कोई दिक्कत ही नहीं है, पहला ऑप्शन राइट है, ठीक है। उसके बाद में लोग चावल से परिचित नहीं थे। दोस्तों इस बात में दम नहीं है, चावल से परिचित नहीं, ये ऑप्शन नहीं होगा। इसके अलावा बाकी देखो दोस्तों, धातु का काम आहड़वासी, भाई सीधी सी बात है, जब तांबा गलाया है तो तांबे से धातुओं के औजार बनाए हैं, तो धातु है तो धातुओं से तो परिचित थे, कोई दिक्कत ही नहीं है। और अर्थव्यवस्था में सबसे इंपॉर्टेंट था धातु। हम सब जानते हैं कि आहड़ एक नगरीय सभ्यता थी, सॉरी ग्रामीण सभ्यता थी, माफी चाहूंगा, क्योंकि कालीबंगा थी नगरीय सभ्यता। तो यहाँ ग्रामीण सभ्यता की बात चल रही है तो धातु इंपॉर्टेंट था, कोई दिक्कत ही नहीं है, तो यह भी सही है। यहाँ से काले लाल रंग के मृदभांड मिले हैं जिन पर ज्यामितीय आकृतियां, दोस्तों गिलूंड के अंदर भी ज्यामितीय आकृति है, यहाँ पर भी ज्यामितीय आकृतियां हैं, लेकिन ज्यामितीय आकृतियों में फर्क है। यदि हम बात करें आहड़ की तो काले और लाल मृदभांड है और सफेद रंग की ज्यामिति है, जबकि काले और लाल रंग के मृदभांड के साथ में अलंकृत ज्यामिति वो मिली है आपके गिलुंड में। तो इस प्रकार से ये भी सही है। तो ये सही होने का मतलब होगा पहला सही है, सी सही है और डी सही है। तो दोस्तों ए सी डी के हिसाब से उत्तर नंबर दो सही है, उत्तर नंबर दो बिल्कुल सही है, डरने की कोई आवश्यकता नहीं है, उत्तर नंबर दो है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, बयाना दुर्ग स्थित वरिक विष्णुवर्धन विजय स्तंभ किस काल का माना जाता है? दोस्तों हम सब जानते हैं कि राजस्थान का सबसे पुराना विजय स्तंभ कौन सा है? बयाना के किले में बना हुआ है। और किसके काल का है? गुप्त काल का। और गुप्त वाले में भी किसका है? समुद्रगुप्त के काल का है। ठीक है, तो दोस्तों इस प्रकार से इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर एक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने, जोधपुर नरेश मानसिंह की रानी भटियाणी प्रताप कुंवरी ने अपने द्वारा बनाए गए मंदिर को पुनः अन्यत्र बनवाया, क्योंकि पहले वाला मंदिर जमीन में धंस गया था और उसने उसकी प्राण प्रतिष्ठा अठारह सौ सत्तावन में कराई। उस मंदिर का नाम क्या है? चार ऑप्शन आपके सामने है, महामंदिर, घनश्याम जी का मंदिर, तीजा मांझी का मंदिर और कुंज बिहारी। दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर तीन होगा, तीजा मांझी का मंदिर। ये मंदिर वो मंदिर है जिसका निर्माण प्रताप कुंवरी ने बनवाया था, बाद में आगे चल करके ये धस भी गया था और बाद में इसे अन्यत्र बसाया और आगे चल करके अठारह सौ सत्तावन में इसकी प्राण प्रतिष्ठा हुई, यानी नई वाली जगह पर। दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर दो होगा, जबकि इसके पति यानी मान सिंह, जो कि आयसनाथ जिनको अपना गुरु मानता है और उनके नाम से आगे चल करके महामंदिर नाथ संप्रदाय की प्रमुख पीठ स्थापित करता है। जोधपुर के अंदर महामंदिर के नाम से ये मंदिर निर्माता है, निर्माण करवाता है मान सिंह। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन का उत्तर प्रताप कुंवरी की बात करें तो उत्तर नंबर तीन तीजा मांझी का मंदिर बिल्कुल सही है उत्तर। अगला क्वेश्चन है, विधवा पुनर्विवाह को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में राजमुंद्री सोशल रिफॉर्म एसोसिएशन स्थापित किया गया। दोस्तों चार ऑप्शन आपके सामने हैं, के रामकृष्ण पिल्लई द्वारा, उसके बाद में है गोपाला चारियार द्वारा, उसके बाद में है के टी तेलक द्वारा और उसके बाद में है वीरे सलिंगम द्वारा। दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर चार बिल्कुल सही है, वीरे सलिंगम पंतलु, इसका पूरा नाम है वीरे सलिंगम पंतलु, उत्तर नंबर चार होगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थानी भाषा साहित्य संस्कृति अकादमी दोस्तों बीकानेर में है। आपको याद होगा दोस्तों, जब हम तीन दिन पहले की बात है, जब हम आपके उस पटवार का जो पेपर हुआ था, उस पटवार के पेपर का जब हम सॉल्यूशन कर रहे थे तो मैंने बताया था आपको राजस्थान हिंदी ग्रंथ, क्योंकि वो बार बार क्वेश्चन आ रहे थे कि राजस्थान हिंदी ग्रंथ अकादमी की स्थापना कब हुई है ना, राजस्थान साहित्य अकादमी की कब हुई, कौन सा सही है। तब मैंने आपको कितनी बार बताया कि बीकानेर के अंदर है राजस्थानी भाषा साहित्य संस्कृति अकादमी, जहाँ से क्वेश्चन बार बार आते हैं। तो ये नहीं है कि मैंने ही बताया, सारे ही बताते हैं, लेकिन करंट में मैंने बताया ताकि आपके क्वेश्चन आए तो आप सही करके आओ, बात ये है। चलिए दोस्तों इस प्रकार से इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर दो सही है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एक पर एक तरफ तीर्थंकर है जैन धर्म के और उसके बाद में उनके संज्ञान है, हमें मिलान करना है। आसान सा क्वेश्चन है वैसे दोस्तों। तीर्थंकरों की बात करें तो सबसे पहले बात करेंगे हम पार्श्वनाथ। दोस्तों पार्श्वनाथ, पार्श्वनाथ जो है इनका जो है वो है हमारा सर्प, जो सांप है वो पार्श्वनाथ का प्रतीक चिन्ह है। आदिनाथ जिनको हम ऋषभदेव भी कहते हैं, इनका बेल है, वृषभ है।
ठीक है, शांतिनाथ जो कि सोलहवें तीर्थंकर है और इनका है हिरण, तो बच गया सबसे अंत में सिंह यानी शेर बच गया है भगवान महावीर का। तो इस प्रकार से आपका स्थल ये हो जाएगा उत्तर नंबर तीन, राइट आंसर तीसरा। चलिए चौबीस नंबर क्वेश्चन, रूमा देवी की बात करेंगे। रूमा देवी की तो आप जानते ही हो, बाड़मेर वाली रूमा देवी जो कभी हार्वर्ड यूनिवर्सिटी भी गई थी, वहां जाकर की भाषण ठोक के आई थी रूमा देवी। रूमा देवी के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? दोस्तों पहला ऑप्शन है भारत के राष्ट्रपति द्वारा 2018 में नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया। बिल्कुल सही बात है, 2018 में इनको नारी शक्ति पुरस्कार मिला था। वे जसरापुर खेतड़ी गांव में पली पड़ी। दोस्तों जसरापुर गांव के अंदर पली पड़ी, ये बात गलत है, ये बात ही गलत है। तीसरा ऑप्शन है दोस्तों हस्तशिल्प के क्षेत्र में इनका नाम प्रसिद्ध है। दोस्तों हस्तकला की बात करें तो कपड़े का काम बहुत ज़्यादा हो रहा है। इन्होंने अपना एक एनजीओ बना रखा है, स्वयं सहायता समूह के माध्यम से हजारों महिलाओं को रोजगार देने का काम कर रही है। तो इस प्रकार से ये भी सही है। तो इस प्रकार से चौबीस नंबर क्वेश्चन का उत्तर नंबर दो बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है राजस्थान में कहाँ पर वैदिक यंत्रालय। दोस्तों आपको याद होगा सत्यार्थ प्रकाश के बारे में तो आप जानते ही होंगे। सत्यार्थ प्रकाश की का, का लेखन का काम कहाँ हुआ था? उदयपुर में, है ना, दयानंद सरस्वती ने लिखा था। बाद में उस किताब को दो जगह से प्रकाशन किया। पहले प्रकाशन कहाँ से हुआ, बाद में प्रकाशन कहाँ से हुआ था। जब अजमेर में इसका प्रकाशन करवाना गया तब इसके लिए एक यंत्रालय की स्थापना यानी छापाखाना बनाया गया जिसका नाम है वैदिक यंत्रालय। कर्मचारी चयन बोर्ड भी इस क्वेश्चन को बहुत बार पूछ चुका है। तो इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर क्या होगा? अजमेर हो जाएगा। उत्तर नंबर चार बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है छब्बीस नंबर, निम्न में से कौन राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष पद पर नियुक्ति हेतु अधिकृत है? और इस बार आरपीएससी ने क्या किया पता? तीन ऑप्शन तो एकदम घटिया दे दिए और एक ऑप्शन दे दिया अपने आप ही कि हर कोई सही कर दे। इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर एक होगा उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। चलिए सत्ताईस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। राजस्थान प्रशासनिक सेवा अधिकारियों को पहली बार जिला कलेक्टर के रूप में पद स्थापना निम्नलिखित में से किस वर्ष की गई? इस क्वेश्चन को पूछने का उद्देश्य आरपीएससी का क्या था मुझे अभी तक समझ में नहीं आया। क्या चाहती हैं ये? कहीं ऐसा तो नहीं हो कि आरपीएससी के जो चेयरमैन बने हैं वर्तमान में आ, उनका कोई दोस्त जो कि जिला कलेक्टर बना होगा 2013 में। दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर चार 2013 होगा। इस क्वेश्चन का पूछने का कोई तुक नहीं था, जीके मान करके पढ़ रहे हैं हम दोस्तों, करंट तो मान नहीं सकते। 2013 का क्वेश्चन है, जिला कलेक्टर पहली बार 2013, उत्तर नंबर चार होगा। एक जबरदस्त क्वेश्चन है दोस्तों आपके सामने स्क्रीन पर है। मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना की कौन सी विशेषता गलत है? पहला ऑप्शन देख लेते हैं। मरीज जिस बीमारी के लिए अस्पताल में भर्ती हो, होता है उसके पाँच दिन पहले और डिस्चार्ज के दस दिन बाद तक अस्पताल में की गई जांचों, दवाइयों, परामर्श शुल्क का व्यय पैकेज की राशि में शामिल है। दोस्तों यही गलत है। हम सब जानते हैं कि मुख्यमंत्री चिरंजीवी योजना ये राजस्थान की एक बहुत बड़ी योजना है, सही ठीक है दोस्तों। यूनिवर्सल हेल्थ स्कीम है एक प्रकार की। इसका मुख्य उद्देश्य है दोस्तों कोई भी व्यक्ति बीमार है और जो हॉस्पिटल में भर्ती हुआ है वो पाँच दिन पहले, भर्ती होने से पाँच दिन पहले और भर्ती होने के पंद्रह दिन तक, यानी सॉरी डिस्चार्ज होने के पंद्रह दिन तक उसको क्या मिलेगा, जो कुछ भी खर्चा आएगा वो सारा का सारा इस योजना में शामिल है। तो ये दोस्तों इसने दस दिन लिख करके गड़बड़ कर दिया, यहाँ होना चाहिए पंद्रह दिन। तो इस प्रकार से पहला ही ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, अगला क्वेश्चन नहीं, दूसरा ऑप्शन, एक मई 2021 को लागू, ये बात बिल्कुल सही है। इस योजना के अंतर्गत गंभीर बीमारियों हेतु, गंभीर बीमारियों हेतु चार पॉइंट पचास लाख यानी चार लाख पचास हजार की राशि का बीमा कवर प्रतिवर्ष पर, प्रतिवर्ष, देखो दोस्तों, प्रतिवर्ष प्रति परिवार। दोस्तों ये परिवार आधारित, आधारित योजना है, चिकित्सा कैशलेस सेवा है। इसमें पाँच लाख मिलते हैं टोटल। पाँच लाख में से सामान्य बीमारी के लिए पचास हज़ार है और गंभीर बीमारी के लिए चार पॉइंट पचास यानी चार लाख पचास हज़ार है। तो दोस्तों ये ऑप्शन भी सही है। चौथा ऑप्शन है, इस योजना के अंतर्गत विभिन्न बीमारियों के लिए पंद्रह सौ छिहत्तर पैकेज। दोस्तों ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हो चुका है, पंद्रह सौ छिहत्तर पैकेज है, पंद्रह सौ छिहत्तर पैकेज है। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर एक होगा। ये दस दिन करके बच्चों के साथ धोखा किया इसने, यहाँ पंद्रह दिन कर देता तो ये क्वेश्चन डिलीट हो जाता। चलिए कोई बात नहीं, हमें डिलीट नहीं करवाना, हमें तो एक नंबर बढ़वाना था। चलिए इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर एक होगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, राजस्थान सरकार द्वारा हाल ही में घोषित उड़ान योजना की गलत विशेषता चिन्हित करें। दोस्तों उड़ान योजना थोड़े दिन पहले की बात है, वैसे तो इस उड़ान योजना की घोषणा जो है वो बजट में हुई थी कि हम महिलाओं को निःशुल्क नेपकिन देंगे और महिलाओं में व्यक्तिगत शारीरिक स्वच्छता के प्रति महिलाओं को जागरूक करेंगे। सरकार ने बजट दो हज़ार इक्कीस, सॉरी, इक्कीस बाईस का जो बजट जारी किया था, उस बजट के अंदर चौबीस फरवरी को मुख्यमंत्री ने घोषणा की थी। दोस्तों इस योजना के अंतर्गत प्रदेश की सभी महिलाओं को उन्नीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस से सैनिटरी नेपकिन निःशुल्क मिलेंगे। पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है। दोस्तों दूसरा ऑप्शन है, योजना के प्रभावी क्रियान्वयन के लिए राज्य स्तर पर दो और जिला स्तर पर एक एक ब्रांड एम्बेसडर बनाए जाएंगे, ये बात भी बिल्कुल सही है। तीसरा ऑप्शन है, इस योजना का उद्देश्य महिलाओं को बेहतर स्वास्थ्य और व्यक्तिगत शारीरिक स्वच्छता के प्रति जागरूक करना, ये बात भी बिल्कुल सही है। चौथा, यह योजना उन्नीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस से लागू होगी, ये बात भी सही है। हम इस क्वेश्चन को डिलीट करा सकते हैं क्योंकि दोस्तों मेरे को इसमें कोई गलती नजर नहीं आई। यदि आपको आई है तो आप कमेंट्स में लिखें, मैं चेक कर लूंगा। मुझे इसमें कोई गलती नजर नहीं आई। हो सकता है ये बंदा जो पेपर बना रहा था उसने यहाँ पर एक गलती की है। उसने गलती ये की है कि जो चौथा ऑप्शन है ना, इसमें ये उन्नीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस की बजाय ये बीस लिखना चाहता था या बाईस लिखना चाहता था। मुझे लगता है ये गलती कर बैठा। बाकी ये चारों ही ऑप्शन सही है, क्वेश्चन डिलीट होने के चांस है। अगला क्वेश्चन है तीस नंबर, राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग से संबंधित कौन से संविधान संशोधन अधिनियम को उच्चतम न्यायालय की संविधान पीठ ने असंवैधानिक घोषित कर दिया? दोस्तों आपको याद होगा कि मोदी सरकार जब दो हज़ार चौदह में आई थी तो सबसे पहले उन्होंने देश भर के अंदर न्यायिकों जो जस्टिस है, न्यायाधीश होते हैं, इनका स्थानांतरण और उनकी नियुक्ति के लिए एक आयोग बनाने की का निर्णय लिया था, जिसका नाम था राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग। दोस्तों इसके लिए संविधान संशोधन हुआ निन्यानवा। बाद में आगे चल करके संविधान की सॉरी हमारे सुप्रीम कोर्ट की पांच सदस्य संविधान पीठ ने निन्यानवा संविधान संशोधन दोस्तों क्या कर दिया था, समाप्त कर दिया था, यानी असंवैधानिक घोषित कर दिया था। तीस नंबर क्वेश्चन का उत्तर नंबर एक होगा। इकतीस नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का कर्तव्य न केवल व्यय की वैधता सुनिश्चित करना अपितु औचित्य भी है। दूसरा देखो कारण, इसे वित्तीय प्रशासन के क्षेत्र में संविधान और संसद के कानूनों को बनाए रखना होता है। दोस्तों दोनों ही बातें सही है और व्याख्या भी सही है। उत्तर नंबर दो होगा। दोस्तों इसको ऐसे देख सकते हो, सबसे पहले देखो दोस्तों महालेखा परीक्षक के कर्तव्य, हम सब जानते हैं कि कर्तव्य कहाँ दिए गए हैं, संविधान में, तो संविधान से जोड़ दो। उसके बाद में लिखा हुआ है सुनिश्चित औचित्य, और औचित्य कहाँ सिद्ध हो सकता है, लीगल कानून के हिसाब से, सांविधिक रूप से, वैधानिक रूप से, कानून के हिसाब से। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर हो जाएगा, दोनों सही है। दोस्तों उत्तर नंबर दो बिल्कुल सही है। बत्तीस नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, राजस्थान विधानसभा के प्रक्रिया एवं कार्य संचालन संबंधी नियम के अनुसार निम्नलिखित में से कौन से विभाग के प्राकलन प्राकलन समिति क के नियंत्रणाधीन नहीं है? दोस्तों क के नियंत्रणाधीन नहीं है। बहुत ही गजब का क्वेश्चन है दोस्तों। हमारी राजस्थान की विधानसभा के अंदर टोटल वैसे अट्ठारह समितियां हैं, जिसमें से चार वित्तीय समितियां हैं। दोस्तों जो चार वित्तीय समितियां हैं उसमें से एक वित्तीय समिति का नाम है लोक लेखा समिति, दूसरी का नाम है सरकारी उपक्रम समिति और तीसरी और चौथी का नाम है प्राकलन क और प्राकलन ख। दोस्तों यहां पर हम बात करेंगे प्राकलन क की और प्राकलन ख की। दोस्तों इन दोनों में नियम जो है कार्य संचालन नियम, वो कहते हैं कि प्राकलन क के अंतर्गत आएंगे सार्वजनिक निर्माण विभाग, शिक्षा विभाग, वित्त विभाग, ये क में आएंगे। जबकि ख में कौन आएगा? दोस्तों बहुत ही गजब का क्वेश्चन है। जो ख है ना, उस ख में कौन आएंगे? नंबर एक गृह विभाग आएगा, एग्रीकल्चर कृषि विभाग आएगा, रेवेन्यू बोर्ड आएगा, राजस्व विभाग आएगा, फूड वाला भाग है वो आएगा, विभाग आएगा। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर गृह विभाग एक नंबर होगा, क्योंकि एक नंबर किस में आएगा? गृह विभाग प्राकलन समिति ख में जाएगा। दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, उत्तर नंबर एक होगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान लोक सेवा आयोग अपने कार्यों का वार्षिक प्रतिवेदन आर्टिकल थ्री ट्वेंटी थ्री, दोस्तों उत्तर नंबर तीन होगा, राज्यपाल के समक्ष प्रतिवर्ष अपना वार्षिक प्रतिवेदन देती है और बाद में राज्यपाल वो कहाँ रखवाते हैं? विधानसभा में। तो तैंतीस नंबर क्वेश्चन का उत्तर नंबर तीन हो जाएगा। चौंतीस नंबर है, राजस्थान पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे की किस धारा को संशोधित कर ग्राम सेवक के स्थान पर ग्राम विकास अधिकारी। दोस्तों आपको याद होगा थोड़े दिन पहले ग्राम विकास अधिकारी की पोस्ट आई है ना, वीडियो के नाम से चर्चा में है कि गांव में भी बना दिए विकास अधिकारी। अब कोई भी कहेगा हाँ भाई फलाना राम तो क्या बन गए, ग्राम विकास अधिकारी, विकास अधिकारी ऑफिसर बन गए ना। तो पहले नाम था ग्राम सेवक, अभी नाम क्या हो गया, ग्राम विकास अधिकारी। आज कौन सी धारा है, एटी नाइन, धारा का नाम क्या है, एटी नाइन। दोस्तों एटी नाइन धारा के तहत इसकी उपधारा है दो और उसका खंड कौन सा है, ख, जिसके तहत क्या किया गया है, संशोधन, ग्राम सेवक के स्थान पर ग्राम विकास अधिकारी। उत्तर नंबर एक होगा। अगला क्वेश्चन, भारत के उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायमूर्ति का सही क्रम बताओ। दोस्तों सबसे पहले इस क्वेश्चन का उत्तर बता देता हूं, एक नंबर सही है, एच एल दत्तू दो हज़ार चौदह में बने, इनके ठीक बाद में शपथ ली थी H L sorry T S Thakur ने दो हज़ार पंद्रह में, और इनके ठीक बाद में शपथ ली थी जगदीश खेहर ने दो हज़ार सत्रह में। इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर यही रहेगा क्योंकि ये तीनों आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, यानी इनके बाद इन्होंने और इनके बाद इन्होंने।
दोस्तों यहां हम बात कर सकते हैं चार नंबर ऑप्शन की। के जी बालाकृष्णन 2017 में शपथ ली, सॉरी 2007 में। उसके बाद में एच एस कपाड़िया है 2010 में, और उसके बाद में एच एल दत्तू। लेकिन इन दोनों के बीच में दो न्यायाधीश और हैं, दो तीन, अल्तमस कबीर भी है, पी सदाशिवम भी है जो केरल के आगे चलकर राज्यपाल बने थे, और राजेंद्र लोढ़ा भी है। तो इस प्रकार से वैसे तो क्योंकि दोस्तों इसने क्वेश्चन ढंग से नहीं पूछा, इसने बोला है मुख्य न्यायमूर्ति का सही क्रम, अब क्रम से पूछ लेते, ठीक है, तब तो कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन फिर भी हम तो इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर एक ही मानेंगे क्योंकि आरपीएससी इसका एक ही मानेगी, ठीक है। लेकिन हाँ, कोर्ट पर इसको ले जाया जा सकता है क्वेश्चन को, आप ले जाना चाहें तो। वैसे इसका उत्तर नंबर एक ही होगा क्योंकि ये तो तीनों क्रम है, जबकि ये तीनों भी सही है कि इनके बाद इन्होंने, इनके बाद इन्होंने, लेकिन इनके बीच में दो तीन न्यायाधीश और आ गए। चलिए पैंतीस नंबर का उत्तर नंबर एक लिए चलता हूं छत्तीस नंबर क्वेश्चन की ओर। छत्तीसवां नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। राजस्थान उच्च न्यायालय के निम्नलिखित में न्यायाधीशों में से कौन से राजस्थान सरकार में राज्य मंत्री के पद पर आसीन रहे हैं? बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, justice Farooq Hasan, justice Suraj Narayan Didwania, justice Yadram Meena और जस्टिस मोहम्मद यामीन। दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर तीन जस्टिस यादराम मीणा होगा। ये वो व्यक्ति हैं जो हमारे गुजरात राज्य के पूर्व जस्टिस रहे हैं और दोस्तों ये जो कानून मंत्रालय है उसके अंदर भी सलाहकार रहे हैं और राज्य मंत्री भी रहे हैं। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर तीन जस्टिस यादराम मीणा होगा। उत्तर नंबर तीन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है सैंतीस नंबर, निम्नलिखित में से नागरिक अधिकार पत्र के मूल तत्व कौन से नहीं है? दोस्तों नहीं है। पहला ऑप्शन देख लेते हैं, किसी लोक अभिलेख की अपेक्षा। दोस्तों अंग्रेजी देखेंगे, to expect any public record, बिल्कुल सही है। दो नंबर ऑप्शन है विभाग अथवा अभिकरण द्वारा प्रदान की जाने वाली सेवाएं, सेवाओं का विवरण, ये बात भी बिल्कुल सही है। Description of the service being provided by department of the agency, बिल्कुल सही है। तीसरा है अभिकरण के कार्य के निरीक्षण का प्रावधान। दोस्तों निरीक्षण का प्रावधान वो संस्था नहीं करती, कोई भी चाहे संस्थान हो कोई विभाग हो वो नहीं करता, ठीक है ना। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर तीन ही हो जाएगा। चौथा ऑप्शन है सेवाओं का लाभ उठाने के लिए विभिन्न विधियों का प्रचारित, सरकार द्वारा जो विधियां बनाई गई है उन विधियों का प्रचार प्रसार करना ताकि जनता ज़्यादा से ज़्यादा उसका लाभ ले सके सेवाओं का, ये बात बिल्कुल सही है। लेकिन सैंतीस नंबर क्वेश्चन का उत्तर नंबर तीन जो है वो उस एजेंसी का नहीं है, ठीक है। तो इस प्रकार से सैंतीस नंबर क्वेश्चन का उत्तर नंबर तीन होगा। अड़तीस नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, सूचना के अधिकार अधिनियम के उद्देश्यों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? चार ऑप्शन आपके सामने है। पहला है हमारे लोकतंत्र को ऐसा बनाना ताकि वह वास्तव में लोगों के लिए काम करे। दोस्तों बिल्कुल सही है। आरटीआई एक्ट, आरटीआई एक्ट दो हज़ार पाँच में आया था। हम सब जानते हैं कि आरटीआई के तहत हम किसी भी विभाग से हम कोई भी सूचना प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों वर्तमान में तो इसके लिए जन सूचना पोर्टल भी आ गया है, लेकिन इसका मुख्य उद्देश्य यही होता है हमारे देश के अंदर जो लोकतंत्र है उस लोकतंत्र को और अधिक सशक्त बनाना और यूं लगना चाहिए कि यह वास्तव में लोगों के लिए काम कर रहा है। दोस्तों उत्तर नंबर एक तो सही है। दूसरा है सरकार के कार्यक्रम में पारदर्शिता और उत्तरदायित्व है। बिल्कुल दोस्तों, यहाँ पारदर्शिता होनी चाहिए काम में, क्योंकि काम किस काम से किया गया, कितना उस पर व्यय हुआ, हम कोई भी सूचना चाहते हैं वो हमें तत्काल मिलती है, ठीक है। और उत्तरदायित्व है, जो दोस्तों अधिकारी होता है, लोक सेवा, लोक सेवा प्रदान करने वाला जो अधिकारी होता है, है ना, उस अधिकारी का उत्तरदायित्व भी होता है, उस संस्थान का, उस विभाग का भी उत्तरदायित्व बनता है कि वो जनता को सूचना प्रदान करे। तो दूसरा भी सही है। तीसरा है नागरिकों को सशक्त बनाना। बिल्कुल दोस्तों, नागरिक कब सशक्त होंगे? क्योंकि लोकतंत्र में नागरिकों की जब सरकार में भागीदारी हो जाती है और इस प्रकार से लोकतंत्र के अंदर या सरकार के अंदर कोई भी कार्य होता है उसकी जांच कर सकता है कोई भी व्यक्ति, उसको देख सकता है, तो तब नागरिकों का क्या, नागरिक क्या होते हैं, सशक्त होते हैं, तब लोकतंत्र मजबूत होता है। तो तीनों ही ऑप्शन सही है, पहला, दूसरा, तीसरा। लेकिन दोस्तों चौथा ऑप्शन देखो, समाज की महिलाओं और कमजोर तबकों, वर्गों को सशक्त करने के लिए काम करना, ये बात गलत है। आरटीआई किसी पर्सनल एक तबके को, किसी कमजोर वर्ग को या महिला को आगे बढ़ाने या सशक्त करने के लिए काम नहीं करता, वो सबके लिए काम करता है। इस प्रकार से उत्तर नंबर चार होगा। अगला क्वेश्चन है थर्टी नाइन, भारत के संविधान में वर्णित नीति निर्देशक तत्वों को सम्मिलित कीजिए। एक आसान सा क्वेश्चन है। कृषि और पशुपालन दोस्तों तैंतालीस में नहीं है, पहला ऑप्शन गलत। ग्राम पंचायतों का गठन आर्टिकल दोस्तों इकतालीस में नहीं है, चालीस में गलत। समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता दोस्तों इसमें अनुच्छेद बयालीस में नहीं है, थर्टी टू ए में है, सॉरी थर्टी नाइन ए में है, तो ये भी गलत है। इस प्रकार से दोस्तों चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही है। पुरुष और स्त्रियों दोनों का समान कार्य के लिए समान वेतन थर्टी नाइन बिल्कुल सही है, चार नंबर ऑप्शन होगा। अगला क्वेश्चन है फोर्टी, राजस्थान नगरपालिका अधिनियम दो हज़ार नौ के प्रावधानों के अनुसार राज्य सरकार द्वारा नगर परिषद में अधिकतम कितने व्यक्ति नाम निर्दिष्ट किए जा सकते हैं? बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, बहुत ही गजब का क्वेश्चन है, लेकिन पेपर बनाने वाला गोल हो गया, इस वजह से इस क्वेश्चन को डिलीट करवा देंगे हम। दोस्तों इस क्वेश्चन को डिलीट करवाया जाएगा, क्यों करवाया जाएगा इसके पीछे रीजन अभी बता देता हूं। पहला ऑप्शन है बारह, दूसरा है आठ, तीसरा है छह और चौथा है दस, ये चारों ही गलत है। दोस्तों यहां क्वेश्चन पूछा गया है कि म्युनिसिपल एक्ट दो हज़ार नौ के अनुसार राज्य सरकार द्वारा नगर परिषद, और नगर परिषद को हम क्या कहते हैं, म्युनिसिपल काउंसिल कहते हैं। दोस्तों तीन चीजें आपके सामने, नंबर एक नगर निगम, नंबर दो हम नगर, मैं लिख देता हूं दोस्तों क्योंकि ये बहुत ही गजब का क्वेश्चन है। नंबर एक नगर निगम, उसके बाद में लिख सकते हैं हम नगर परिषद, और उसके बाद में हम लिख सकते हैं नगर पालिका। दोस्तों ये तीन चीजें हैं। अब तीनों के लिए बना हुआ है ये नगर पालिका अधिनियम, क्योंकि संविधान के अंदर नगर पालिका के नाम से ही तो संशोधन हुआ है, जो कि हम सब जानते हैं कि चौहत्तरवां संविधान संशोधन नगर पालिका के नाम से है, उसी के नाम से अधिनियम राजस्थान सरकार ने बनाया। अब दोस्तों दिक्कत यह है कि नगर निगम, नगर परिषद और नगर पालिका, इन तीनों में निर्वाचित जो होते हैं उनके अलावा सरकार नॉमिनेट कर सकती है किसको, जिनको ज्ञान हो किसका, नगर पालिका से संबंधित कुछ नियमों का, नगर पालिका से संबंधित कानूनों का, नगर पालिका के क्षेत्र का, ऐसे व्यक्तियों को सरकार नॉमिनेट कर सकती है, मनोनीत कर सकती है। अब दिक्कत यह है कि नगर निगम में सदस्य होते हैं मनोनीत छह, और नगर परिषद में हो सकते हैं पांच और नगर पालिका में हो सकते हैं चार। अब क्वेश्चन देने वाला खुद गोल हो गया, इसने क्या कर दिया, नगर परिषद कर दिया और ऑप्शन में तीन नंबर छह लिख दिया तो ठीक है, लेकिन इसने नगर परिषद करके गड़बड़ कर दी। यहां यदि नगर निगम होता तो कोई दिक्कत नहीं थी, और बाकी नगर परिषद के लिए तो ऑप्शन पांच है ही नहीं इसमें। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन डिलीट जाएगा। दोस्तों चिंता करने की जरूरत नहीं है, मैंने पूरा एक्ट देख लिया है और उस एक्ट के अंदर ये चीज़ सर्च कर ली है मैंने, और वो एक्ट आप चाहें तो मैं GuruGyan Publication के टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा और मैं वो भी बता दूंगा कि कितने नंबर पेज पर, कितने नंबर पॉइंट पर ये बात लिखी गई है। फिर भी आप चेक करना चाहें, देखना चाहें तो आप एक काम करो, जो नगर पालिका का म्युनिसिपल एक्ट है दो हज़ार नौ, उसके अंदर एक पॉइंट है छठा, जिसका नाम है कंपोजिशन ऑफ म्युनिसिपल। तो उसके अंदर जाओगे तो उसमें दूसरा पॉइंट है, उस पॉइंट के अंदर साफ साफ शब्दों में ये बात लिखी गई है, नगर निगम के लिए छः, नगर परिषद के लिए पाँच और नगर पालिका के लिए चार। ठीक है, तो किसी के बहकावे में आकर के इस क्वेश्चन को आप अपने हिसाब से न देखें, आप इस क्वेश्चन को डिलीट करने के हिसाब से देखना है। ठीक है, इस ये क्वेश्चन डिलीट जाएगा। प्रूफ चाहिए तो मैं दे दूंगा, एकदम गवर्नमेंट सरकार का, ठीक है, सरकार का ऑथेंटिक। तो चालीस नंबर क्वेश्चन डिलीट हो गया। अलो इकतालीस नंबर क्वेश्चन आपके सामने, राज्य निर्वाचन आयोग राजस्थान से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। दोस्तों कॉलेज लेक्चरर का एग्जाम दिया होगा आपने, उसमें साफ साफ क्वेश्चन ये आया था सेम का सेम, बस इतना था कि यहां दिसंबर के स्थान पर वहां अप्रैल किया हुआ था, बस कुछ नहीं था। दोस्तों दोस्तों जब मैं कॉलेज लेक्चरर की आंसर की बना रहा था तो मैंने आपको समझाया था कि ध्यान रखना ये क्वेश्चन रिपीट हो सकता है, और ये देख लो आज रिपीट हो गया वापिस। दोस्तों आप है ना ये मत सोचो कि ये क्वेश्चन बहुत हार्ड है। हाँ मैं मान सकता हूं कि पहली बार तैयारी कर रहा है, साल दो साल से तीन चार महीने से तैयारी कर रहा है, उसके लिए हार्ड है। लगातार तैयारी करने वाले के लिए हार्ड नहीं है। और बार बार जो पुराने क्वेश्चन है यदि उनको फोकस करता है, पुराने क्वेश्चन को बार बार अभ्यास करता है, उस बंदे के लिए पेपर हार्ड है ही नहीं, कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि ये सेम क्वेश्चन रिपीट हो गया। बोलो चलो, तो इस प्रकार से दोस्तों इस क्वेश्चन में पहला ऑप्शन गलत हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों ये जुलाई जो लिखा हुआ है ये जुलाई में बना था, ठीक है, जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे में। अमर सिंह राठौड़ प्रथम निर्वाचन आयुक्त थे, आपको याद होगा। तो इस प्रकार से दूसरा ऑप्शन सही है, केवल दो सही होगा, उत्तर नंबर दो है। अगला क्वेश्चन आपके सामने बयालीस नंबर, संविधान में मूल कर्तव्यों को किसकी सिफारिश पर सम्मिलित किया गया? सरदार स्वर्ण सिंह समिति, दोस्तों आपको याद होगा। और बयालीसवां संविधान संशोधन आपको याद होगा उन्नीस सौ छिहत्तर, जिसके द्वारा दस मूल कर्तव्य जोड़े गए, लेकिन सरदार स्वर्ण सिंह ने आठ ही मूल कर्तव्य जोड़ने की सिफारिश की थी, जबकि सर इंदिरा गांधी जी ने कितने जोड़ दिए? दस जोड़ दिए थे, आपको याद होगा। चलिए दोस्तों उत्तर नंबर एक होगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के निम्नलिखित मुख्यमंत्रियों में से कौन लोकसभा के सदस्य नहीं रहे? बड़ा गजब का क्वेश्चन है दोस्तों। सबसे पहले हरिदेव जोशी की बात करेंगे। दोस्तों हरिदेव जोशी राजस्थान के एकमात्र ऐसे विधायक है जो दस बार लगातार विधायक बने हैं, एक बार भी लोकसभा नहीं गए और तीन बार मुख्यमंत्री बने हैं। तो यहां क्लियर कर लो कि हरिदेव जोशी लोकसभा के मेंबर कभी नहीं बने, तो एक तो यह हो गया। भैरों सिंह शेखावत, दोस्तों भैरों सिंह शेखावत कभी भी लोकसभा के मेंबर नहीं बने, राज्यसभा के मेंबर रहे थे मध्य प्रदेश से जनसंघ की ओर से सतहत्तर में, और आपको याद होगा ये कई बार विधायक बने हैं और तीन बार मुख्यमंत्री बने हैं। तो ये भी क्लियर हो गया। टीकाराम पालीवाल, बड़ा गजब का क्वेश्चन है। टीकाराम पालीवाल वो व्यक्ति है जो कि राजस्थान के प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री है। बाद में आगे चल करके राजस्थान के प्रथम उप मुख्यमंत्री बने और बाद में आगे चल करके ये राज्यसभा में भी गए जवाहरलाल नेहरू के कहने पर, और आगे चल करके हिंडोन लोकसभा से उन्नीस सौ बासठ के अंदर ये आगे चल करके क्या बने दोस्तों, ये लोकसभा मेंबर बने। तो यहाँ टीकाराम पालीवाल को हटा दो, आपका उत्तर पक्का हो गया। दोस्तों टीकाराम पालीवाल को हटाओ यहाँ से और यहाँ से हटाओ, अब हमारे पास में बच गए ऑप्शन ये। तो इस प्रकार से बरकतुल्ला खान की बात करेंगे। दोस्तों बरकतुल्ला खान वो व्यक्ति है जो राजस्थान विधानसभा के मेंबर रहे, फिरोज खान के खास दोस्त थे, इंदिरा जी को भाभी जी कहकर के बतलाते थे। और आगे चल करके आपको याद होगा जब उन्नीस सौ इकहत्तर में मोहनलाल सुखाड़िया जी से हमने समर्थन वापस लिया, सॉरी वहाँ से पद लेकर के, और बरकतुल्ला खान को मुख्यमंत्री बनाया गया, लेकिन बरकतुल्ला खान उन्नीस सौ तिहत्तर में चले गए थे, आपको याद है, संसार छोड़ करके। दोस्तों इस प्रकार से ये जोधपुर से और तिजारा अलवर दोनों विधानसभा सीटों से चुनाव जीते थे। तो पहले तो जीते थे ये कहाँ से, जोधपुर से उन्नीस सौ इकहत्तर तक सड़सठ वाले चुनाव में, और उसके बाद में उन्नीस सौ इकहत्तर में जब दोबारा इलेक्शन हुए पांचवीं विधानसभा, तब तिजारा लोकसभा विधानसभा सीट से जीते थे। तो ये विधानसभा के मेंबर रहे, लोकसभा के नहीं। तो इस प्रकार से दोस्तों यहाँ टीकाराम को छोड़ेंगे, ए बी और डी कर देंगे, ए बी और डी, ए और बी और डी, और उत्तर नंबर तीन हो जाएगा। तो तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है चौवालीस नंबर, निम्नलिखित में से किसने कहा कि एक संविधान एक मशीन की तरह बेजान चीज है और इनमें से वे लोग जीवन फूंकते हैं जिनका नियं, जिन जो इसका नियंत्रण करते हैं। भारत में बस कुछ ईमानदार लोगों की आवश्यकता है जिनके लिए राष्ट्रहित ही सर्वोपरि है। दोस्तों ये बात लिखी थी, ये बात कही थी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने। आपको याद होगा जब हमने संविधान निर्मित कर दिया था, कब आपको याद होगा, चौबीस नवंबर उन्नीस सौ पचास को, उन्नीस सौ उनचास को दोस्तों हमारा जब संविधान लागू हुआ, सॉरी बन चुका था, और उसके बाद में छब्बीस जनवरी को जब लागू हुआ, उस दिन राजेंद्र प्रसाद ने ये बात कही थी। इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर एक बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है पैंतालीस नंबर, राज्य विधान परिषद के उत्पादन के लिए राज्य विधानसभा द्वारा संविधान के अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के अंतर्गत स्वीकृत संकल्प के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। दोस्तों इन चारों में से कोई एक कथन सही है, हमें उसे छांटना है। दोस्तों सबसे पहले आपको चीज क्लियर करा देता हूं, एक सौ उनहत्तर में विधान परिषद की बात है। विधान परिषद उन्मूलन यानी भंग भी की जा सकती है और विधान परिषद बनाई भी जा सकती है, दोनों बातें हैं, लेकिन दोनों के लिए एक शर्त है आर्टिकल एक सौ उनहत्तर के तहत। शर्त यह है कि कोई भी राज्य एक संकल्प पारित करेगा, कोई भी राज्य अपने यहाँ पर यदि विधान परिषद गठित करना चाहता है तो वो संकल्प पारित करेगा बहुमत से। बहुमत कैसा हो सकता है? दो प्रकार का बहुमत होता है, या तो टोटल जो विधानसभा के मेंबर है उसका सामान्य बहुमत, या उपस्थित और मतदान करने वालों का बहुमत दो बट्टा तीन।
इनमें से कोई एक के साथ में संकल्प पारित करना है। जैसे ही वो संकल्प पारित होकर के राज्यपाल के पास जाएगा, राज्यपाल उसको भेज देंगे केंद्र पर। दोस्तों केंद्र के अंदर जाएगा तो वहां जाने के बाद केवल और केवल राज्य सरकार अनुरोध कर सकती है, केवल और केवल अनुरोध कर सकती है संसद से कि हमारे यहाँ राज्यसभा सॉरी विधान परिषद बना दो। दोस्तों उसके बाद क्या है, प्रक्रिया शुरू होती है। अब प्रक्रिया जब शुरू होती है तो उसमें सबसे पहले किसी भी सदन में जा सकता है वो संकल्प, दोनों सदन उसे बहुमत से पारित करेंगे, यानी दोनों सदनों में बहुमत से पारित होने के बाद राष्ट्रपति उस पर साइन करेंगे, तब जाकर के किसी राज्य में क्या बन सकती है, विधान परिषद भी बन सकती है। और यही प्रक्रिया है दोस्तों भंग करने की। आपको याद होगा थोड़े दिन पहले आंध्र प्रदेश के अंदर विधानसभा परिषद को भंग करने के लिए वहां के मुख्यमंत्री ने एक बात कही थी, है ना। दोस्तों यहां पर इंपॉर्टेंट बात यह है, पहला ऑप्शन मैं चेक करके बताता हूं फिर आपको समझ में आ जाएगा। पहला ऑप्शन है राज्यपाल पर बाध्यता अध्यारोपित करता है कि वह संकल्प को राष्ट्रपति के विचार हेतु आरक्षित करें। दोस्तों ये कोई इंपॉर्टेंट बात नहीं है, कोई एकदम गलत बात है, पहला ऑप्शन गलत है। दूसरा है केंद्र सरकार पर बाध्यता अधिरोपित करता है कि वह संसद में विधि निर्माण हेतु कार्रवाई करे। दोस्तों यहां अध्यारोपित की बात जब भी आती है ना तब आप उसको नेगलेक्ट कर देंगे, केवल और केवल सहमति की बातें होती है यहां पर। अनुरोध कर सकता है स्टेट, स्टेट क्या कर सकता है, अनुरोध। और दोस्तों एक बात बताओ, जब दोनों सदनों में बहुमत से पास होना है संसद में, जो यहां से राज्य राज्य की विधानसभा से प्रस्ताव पास करके भेजा गया है, वो जब संसद के दोनों सदनों में बहुमत से पास होना है तो कोई अध्यारोपित होने की तो कोई बात ही नहीं है। किसी भी सदन में पारित हो जाए किसी में ना हो, कोई जरूरी थोड़ी है, है ना। चलो आगे भी बात करेंगे। राज्यपाल पर कोई बाध्यता अध्यारोपित नहीं करता है कि वह संकल्प को राष्ट्रपति के विचार हेतु आरक्षित करे, इस बात में भी कोई दम नहीं है, क्योंकि अध्या राज्यपाल को भी अध्यारोप, दोस्तों आपको याद होगा कि कोई भी विधेयक जो होता है उसको पारित करने के लिए राज्यपाल को बाध्य किया जा सकता है, लेकिन वो कब, यदि वो कौन सा है, वो है आपका धन विधेयक, ठीक है, और संविधान संशोधन। तो हम सब जानते हैं कि संविधान संशोधन में तो राष्ट्रपति को बाध्य किया जा सकता है, उसको वीटो पावर ही नहीं होती है, झक मार के साइन करने होते हैं। और इसी प्रकार से धन विधेयक पर भी, क्योंकि धन विधेयक पर पूर्व में अनुमति लेनी होती है दोनों से, चाहे वो राज्य राज्य राजस्थान में है, स्टेट में है तो राज्यपाल से, और केंद्र में है तो वो राष्ट्रपति से, तो उसके लिए भी बाध्य होता है। लेकिन यहां दोस्तों ये विधान परिषद के गठन का प्रस्ताव है और ये संकल्प पारित हुआ है, तो इसमें बाध्यता का कोई उल्लेख नहीं है, कहीं पर ही उल्लेख नहीं है, तो ये बात भी गलत है। तो ये भी बात गलत हो गई, तीनों बातें गलत है। चौथे ऑप्शन देखो दोस्तों, केंद्र सरकार पर कोई बाध्यता अध्यारोपित नहीं करता हाँ कि वह संसद में विधि निर्माण हेतु कार्रवाई करे, केवल और केवल अनुरोध किया जा सकता है। ऐसी स्थिति में संसद की सहमति होती है, दोनों सदनों में बहुमत के माध्यम से वो संकल्प पारित होकर के राष्ट्रपति हस्ताक्षर करेंगे। दोस्तों यहां एक तकड़ी बात निकल करके आई है कि यहां यदि केंद्र सरकार को बाध्य कर दे, मान लो अपन बात कर कल्पना करते हैं कि ऐसी स्थिति हो कि बाध्य हो जाए, बाध्य कर दिया जाए केंद्र को कार्रवाई करने के लिए, तो दोस्तों बाध्य तो 2012 में भी तो कर सकते थे। 2012 में आपको याद होगा हमारी राजस्थान की सरकार ने, तत्कालीन मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने एक संकल्प पारित किया था विधान परिषद के लिए, वो आज तक लटका पड़ा है, है ना। इसी प्रकार से आपने देखा होगा थोड़े दिन पहले पश्चिम बंगाल के अंदर विधान परिषद गठित होनी थी, उसका भी संकल्प लटका पड़ा है। बाध्य नहीं किया जा सकता, ये केवल और केवल अनुरोध किया जा सकता है और संसद की सहमति से ये चीज पारित होती है। इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर चार होगा, बिल्कुल चौथा ऑप्शन सही है, बाकी सारे गलत है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, राजस्थान में लोकायुक्त के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है? दोस्तों चार ऑप्शन आपके सामने है। पहला ऑप्शन है वह राज्यपाल द्वारा नियुक्त और विधानसभा के प्रति उत्तरदायी है। दोस्तों पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है। दूसरा, इसका क्षेत्राधिकार मंत्रियों, राज्य विधानसभा के सदस्यों एवं उच्च लोक सेवकों तक फैला है, यह बात गलत है। तीसरा, वह भ्रष्टाचार एवं कुशासन के मामलों पर विचार करता है। दोस्तों ये बात बिल्कुल सही है। चौथा है, इसका कार्य आरोपों की जांच करना है, न कि शिकायतों की। इस बात में भी कोई दम नहीं है। दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर ए और सी होगा। गुरुजी तीसरा दूसरा ऑप्शन क्यों सही नहीं होगा बताता हूं। दोस्तों क्षेत्राधिकार की बात करें लोकायुक्त की, तो लोकायुक्त का जो क्षेत्राधिकार होता है ना, वो देखो, वो मंत्री हो सकता है, होना हो सकता नहीं, होता ही है, मंत्री होता है, लोक सेवक सारे होते हैं, हाँ, लेकिन विधानसभा का मेंबर नहीं होता। जबकि इसने देखो राज्य विधानसभा के सदस्य लिख करके गड़बड़ कर दी, विधानसभा के मेंबर इसके क्षेत्राधिकार में आ, नहीं आते। हाँ, इतना जरूर है कि शिकायत प्राप्त कर सकता है, शिकायत प्राप्त कर सकता है, लेकिन संज्ञान नहीं ले सकता, संज्ञान नहीं ले सकता। कौन? लोकायुक्त। किसके विरुद्ध? विधानसभा मेंबर के विरुद्ध। क्यों? क्योंकि दोस्तों क्षेत्राधिकार में नहीं आते विधायक, तो याद रखना विधायक क्षेत्राधिकार में नहीं आते, तो दूसरा ऑप्शन गलत कर दो, पहला सही है और सी सही है, ए और सी दो सही है, उत्तर नंबर एक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, भारत के संविधान के अनुच्छेद 103 के तहत राष्ट्रपति लोकसभा सदस्यों की निर्हताओं से संबंधित किसी भी प्रश्न पर कोई निर्णय लेने से पूर्व निम्नलिखित में से किसकी राय लेगा? दोस्तों लोकसभा का मेंबर हो, राज्यसभा का मेंबर हो या किसी विधानसभा का मेंबर हो, यदि उसकी निर्भरता की बात आती है तब निर्वाचन आयोग की सिफारिश लेनी पड़ती है, निर्वाचन आयोग की सिफारिश या उस सलाह लेनी पड़ती है। उत्तर नंबर तीन होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन सैंतालीस के बाद है अड़तालीस नंबर। दोस्तों एक तरफ है संविधान सभा समिति और एक तरफ है अध्यक्ष, कौन किसका अध्यक्ष है चेक कर लेते हैं। मूल अधिकार है तो दोस्तों मूल अधिकार पर जाएगा हमारे सरदार वल्लभ भाई पटेल। कार्य संचालन की बात करें तो के एम मुंशी और संघ शक्ति जवाहरलाल नेहरू और प्रारूप समिति बी आर अंबेडकर। कोई दिक्कत नहीं है, उत्तर नंबर क्या हो जाएगा, दूसरा ऑप्शन सही है। गुरमुख निहाल सिंह राजस्थान के प्रथम राज्यपाल। दोस्तों आपको याद होगा कि सातवें संविधान संशोधन के द्वारा उन्नीस सौ छप्पन में राजस्थान में राज प्रमुख का पद समाप्त करते हुए राज्यपाल का पद सृजित किया गया और गुरुमुख निहाल सिंह को राजस्थान का प्रथम राज्यपाल नियुक्त किया गया 1 नवंबर 1956। दोस्तों एक तकड़ी बात और बता देता हूं, राजस्थान को में सर्वाधिक लंबे कार्यकाल वाले एकमात्र मुख्यमंत्री गुरुमुख निहाल सिंह ही है। सर्वाधिक लंबा कार्यकाल रहा है। ठीक है, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उत्तर नंबर 4 होगा। 50 नंबर क्वेश्चन है, विशाखा व अन्य बनाम राजस्थान राज्य अन्य मुकदमा संबंधित है। दोस्तों विशाखा गाइडलाइन आप जानते ही हो, सुप्रीम कोर्ट ने जारी की थी, कार्यस्थल पर महिलाओं के यौन उत्पीड़न से संबंधित है। दोस्तों ये क्वेश्चन तो बहुत बार आ चुका है, उत्तर नंबर 3 होगा। अगला क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान के कौन से जिलों में ग्रामीण और नगरीय लिंगानुपात सर्वाधिक है? दोस्तों सबसे पहले हम ग्रामीण लिंगानुपात की बात करेंगे। दोस्तों ग्रामीण लिंगानुपात सबसे ज्यादा है पाली का। सबसे ज्यादा किसका है? पाली का। कितना है? 1003 है। उसके बाद में हम बात करेंगे राजसमंद की। दोस्तों ग्रामीण लिंगानुपात की बात चल रही है, ध्यान रखना, राजसमंद का है 998। उसके बाद में है डूंगरपुर। दोस्तों डूंगरपुर की है 996। ठीक है, अब चलते हैं हम नगरीय लिंगानुपात। नगरीय लिंगानुपात सबसे ज्यादा टोंक का है, 985 टोंक। उसके बाद में आता है प्रतापगढ़ 963। दोस्तों हमारा क्वेश्चन है सर्वाधिक ग्रामीण लिंगानुपात वाले ये जिले और सर्वाधिक नगरीय लिंगानुपात वाला कौन सा युग्म सही है? दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर 2 होगा। क्यों होगा? क्योंकि दोस्तों देखो पाली ऑप्शन में नहीं है, राजसमंद है, लेकिन इधर दोस्तों राजसमंद के साथ में नगरीय लिंगानुपात वाला सर्वाधिक टोंक है, तो जो राजसमंद के साथ नहीं है, है ना। तो लेकिन देखो दोस्तों तीसरे नंबर पे है डूंगरपुर 996 ग्रामीण लिंगानुपात सर्वाधिक, और इधर टोंक का सर्वाधिक शहरी लिंगानुपात है, तो उत्तर नंबर 2 हो जाएगा। ठीक है, दू, दूसरा यानी डूंगरपुर और टोंक वाला सही हो जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों उत्तर नंबर 4 देखो, इस प्रकार से उत्तर नंबर 4 हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? दोस्तों इनमें से चारों में से कोई एक सुमेलित नहीं है। दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर 2 हो जाएगा, दूसरा ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन, गोगेलाव संरक्षित क्षेत्र किस जिले में स्थित है? दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर 3 नागौर होगा। बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है ये तो। अगला क्वेश्चन दोस्तों, कौन सा सुमेलित सही है? मांडो की पाल फेल्सपार गलत है दोस्तों, और तलवाड़ा सीसा जस्ता ये भी गलत है, तलवाड़ा तो मैग्नीज है, मांडो की पाल आयरन है, खेरवाड़ा एस्बेस्टोस बिल्कुल सही है। दोस्तों 54 नंबर क्वेश्चन का सी, सी की किस में है? उत्तर नंबर 2 में। दोस्तों एस्बेस्टोस खेरवाड़ा बिल्कुल सही है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, निम्न में से थार मरुस्थल, थार मरुस्थल के भाग है। दोस्तों थार का मरुस्थल हम सब जानते हैं कि राजस्थान के जो भूभाग है उस वो चार भागों में बांटा गया राजस्थान को, जिसमें मरुस्थल है। मरुस्थल में कौन कौन आते हैं? गोडवाड़, उच्च गोडवाड़ भूमि आती है, शेखावाटी अंतर्वर्ती प्रदेश आता है, घग्गर का मैदान आता है। लेकिन बनास किस में जाएगा आपको पता ही है, बनास यहाँ नहीं है उत्तर नंबर, क्योंकि वो पूर्वी मैदान में आ जाएगा। तो इस प्रकार से एक बी और डी, ए बी डी, दोस्तों उत्तर नंबर 1 बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन ए बी डी के बाद में बात करेंगे, निम्न में से किस जिले में उप उष्ण पर्वतीय वन पाए जाते हैं? दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर क्या होगा? झालावाड़, सिरोही, बांसवाड़ा, उदयपुर, उत्तर नंबर 2 सिरोही होगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है दोस्तों, गोदावरी, महानदी, दामोदर, कावेरी, भवानी, पेनगंगा, शिवनाथ, बाराकर, हमें आपस में मिलान करना है। दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर 1 बिल्कुल सही है, पहला ही ऑप्शन होगा। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा सही सुमेलित है? अबरख, तालेचर, मैग्नीज, बेलाडीला, बॉक्साइट, लोहरदगा और लोहा कोडरमा। दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर तीन बिल्कुल सही है, तीसरा ऑप्शन सही है, तीसरा बॉक्साइट वाला। उनसठ नंबर क्वेश्चन है, कौन उत्तर दक्षिण गलियारे पर स्थित है? आगरा है। दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर दो आगरा होगा। अगला क्वेश्चन है ग्रीन एनर्जी कॉरिडोर। दोस्तों ये आरपीएससी कई बार पूछ चुकी है, कर्मचारी चयन बोर्ड के भी, भी ये क्वेश्चन आ चुका है। दोस्तों इसमें उसमें भी जयपुर ऑप्शन में था और जयपुर को बार बार काटना था, चार ऑप्शन थे, तीन में जयपुर था, आज दो ऑप्शन है जिनमें जयपुर है। दोस्तों जयपुर जयपुर तो दोनों के काट दो और कोटा हो नहीं सकता। तो इस प्रकार से दोस्तों उत्तर नंबर तीन अजमेर, चित्तौड़, बीकानेर बिल्कुल सही है, उत्तर नंबर तीन होगा। डोडो बेटा दोस्तों ये नीलगिरी की पहाड़ियों में है, उत्तर नंबर एक बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित विशेषताएं किस नदी की है? उद्गम कुंभलगढ़ किले के निकट अरावली की पहाड़ियों से है, बिल्कुल सही है। यह नदी मेवाड़ के मैदान के मध्य से होकर गुजरती है, बिल्कुल सही है। बेड़च, कोठारी व मोरेल इसकी सहायक नदी है। इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर तीन बनास नदी होगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलान करना है। दोस्तों आपको याद होगा हमारे देश का सबसे बड़ा सौर पार्क बड़ला है, दूसरा है मध्य प्रदेश का और तीसरा है कर्नाटक का पावागढ़। तो दोस्तों पावागढ़ में हम क्या करेंगे, सौर ऊर्जा की बात करेंगे। तो एक में दो, केवल और केवल एक में दो, चार नंबर ऑप्शन में डरने की जरूरत ही नहीं है। फिर आ जाएगा आपका, आपका ताता पानी भूतापी हो जाएगा और मुंह बदल हो जाएगा क्या आपका पवन, और काकरा पार गुजरात के अंदर है परमाणु ऊर्जा। उत्तर नंबर चार बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में अनुसूचित जनजाति जनसंख्या का द्वितीय स्थान पर प्रतिशत। दोस्तों परसेंटेज पूछा है, यदि पूछा जाए कि जनजाति सर्वाधिक संख्या कहाँ है तब तो हम उदयपुर करते हैं, लेकिन आज इसने प्रतिशत पूछ लिया है। राजस्थान में सर्वाधिक प्रतिशत यदि पूछा जा पूछा गया है तो इसका मतलब यह है कि राजस्थान में सर्वाधिक प्रतिशत है बांसवाड़ा। दोस्तों बांसवाड़ा के अंदर है छिहत्तर पॉइंट चार प्रतिशत जनजातियां। दूसरा स्थान पूछा है, ध्यान रखना इसने दूसरा स्थान द्वितीय स्थान पूछा है तो डूंगरपुर आएगा। लो दोस्तों सत्तर पॉइंट आठ प्रतिशत के साथ डूंगरपुर का दूसरा स्थान है, उत्तर नंबर दो बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एक तरफ स्थलाकृति है, दूसरी तरफ महाद्वीप है, हमें आपस में मिलान करना है। देखते हैं, शुरू करते हैं दोस्तों। नंबर एक, एकांक गुहा। दोस्तों एकांक गुहा जो है ये दक्षिणी अमेरिका के अंदर है, बिल्कुल सही है। मेसेटा यूरोप में पड़ता है और सेरेनगेटी मैदान दोस्तों अफ्रीका में है, सॉरी सेरेनगेटी सेरेनगेटी मैदान अफ्रीका में है और गिब्सन डेजर्ट ऑस्ट्रेलिया में है। तो इस प्रकार से दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर यानी एक में चार, दोस्तों एक में चार एकांक गुहा हो जाएगा आपका दक्षिणी अमेरिका में और मेसेटा आपका हो जाएगा यूरोप में और सेने सेरेनगेटी मैदान जो है वो हो जाएगा आपका अफ्रीका में और गिब्सन डेजर्ट जो हो जाएगा आपका ऑस्ट्रेलिया में। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया में गिब्सन डेजर्ट ऑस्ट्रेलिया में। तो इस प्रकार से दोस्तों उत्तर नंबर चार होगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, पर्यटन स्थल है और स्थिति है, हमें आपस में मिलान करना है। एक आसान सा क्वेश्चन है, लालगढ़ बीकानेर में है। त्रिपुर सुंदरी वो स्थान है जहां पर वसुंधरा जी जब भी मौका मिलता है तो जाए बिना नहीं रहती। त्रिपुर सुंदरी बांसवाड़ा। गागरोन का किला झालोड़ में, जा, झालवाड़ा में, झालावाड़ में है और नाकोड़ा दोस्तों बाड़मेर में। मिलान हो गया, कोई दिक्कत ही नहीं है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, कौन से वर्ष में राजस्थान सौर ऊर्जा नीति? दोस्तों आपको याद होगा 18 दिसंबर 2019 का दिन था जब राजस्थान के अंदर सौर ऊर्जा नीति जारी हुई और इसी दिन पवन और हाइब्रिड ऊर्जा नीति भी जारी हुई थी। ठीक है, उत्तर नंबर दो होगा। अगला क्वेश्चन है, कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार निम्न में से कौन से सही है? दोस्तों बहुत ही गजब का क्वेश्चन है, पहला और चौथा सही है, बाकी गलत है। दोस्तों गलत क्यों है? क्योंकि इसने बदमाशी की है पेपर बनाने वाले ने। दोस्तों ये जो बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू है ना, ये तो करना था गंगानगर में और बी एस एच डब्ल्यू करना था बाड़मेर में, ठीक है ना। इसने क्या किया, ऊपर नीचे कर दिया दोनों और गुमराह कर दिया। तो उत्तर नंबर एक और चार होगा। एक और चार के हिसाब से उत्तर नंबर डी बिल्कुल सही है, डी। दोस्तों हम सब जानते हैं कि जो बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू है गोपेन के अनुसार, दोस्तों ये जैसलमेर में है, उत्तरी पश्चिमी बीकानेर में है, और सॉरी पश्चिमी बीकानेर में है, उत्तरी पश्चिमी जोधपुर में है, गंगानगर में है, हनुमानगढ़ में है बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू, ठीक है। जबकि दोस्तों बी एस एच डब्ल्यू ये बाड़मेर में है, जालोर में है, जोधपुर में है, थोड़ा नागौर में, चूरू में, सीकर में, झुंझुनू में। तो इस प्रकार से ए और डी उत्तर नंबर चार बिल्कुल सही है। एक तरफ झील का नाम है, दूसरी तरफ देश का नाम है, सुमेलित नहीं है, उसे छांटना है। दोस्तों बालकस कजाकिस्तान में बिल्कुल सही है, टिटिकाका बोलीविया पेरू बिल्कुल सही है, ईरू यूएसए और कनाडा बिल्कुल सही है, बेकाल यूक्रेन। दोस्तों बेकाल जो है ये यूक्रेन में नहीं है, ये रशिया के साइबेरिया क्षेत्र के पास। उत्तर नंबर चार दोस्तों इस प्रकार से चार नंबर सही नहीं है, यानी डी सही नहीं है, तो डी किस में है? उत्तर नंबर एक में है। उनहत्तर नंबर क्वेश्चन का उत्तर नंबर एक हो जाएगा। सत्तर नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, एक तरफ जिला है और दूसरी तरफ उद्योग है। एक आसान सा क्वेश्चन आपके सामने है दोस्तों, क्या करना है देखें। उदयपुर, दोस्तों उदयपुर में क्या है हम सब जानते हैं कि सीसा और जस्ता है। नागौर में सफेद सीमेंट का गोटन के अंदर है तो ये हो जाएगा, और भीलवाड़ा के अंदर टेक्सटाइल वस्त्र उद्योग है, और कोटा के अंदर मोडक में रसायन कारखाना है। तो इस प्रकार से मिल गया दोस्तों, कोई दिक्कत ही नहीं है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है दोस्तों, वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2021 में भारत का क्या स्थान है? बड़ा गजब का क्वेश्चन है, लेकिन इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर तीन होगा, एक सौ उनचालीस। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा जिला राजस्थान में मरु त्रिकोण का भाग नहीं है? दोस्तों मरु त्रिकोण का भाग बाड़मेर नहीं है, बीकानेर, जैसलमेर, जोधपुर तीनों है। दोस्तों बीकानेर, ये जो जैसलमेर और ये जोधपुर, इस प्रकार से ये तीनों ट्राइएंगल बनाएंगे। दोस्तों उत्तर नंबर इसका चार होगा, बाड़मेर नहीं है। दोस्तों अग्रिम अनुमानों के अनुसार 2020-21 में स्थिर कीमतों पर दोस्तों 2011-12 राजस्थान की प्रति व्यक्ति आय पूछी है। दोस्तों सबसे पहले आपको याद करना है 2020-21 की अनुमानित जो अनुमान लगाया गया है वो स्थिर कीमतों पर पूछी गई है, प्रति व्यक्ति आय पूछी गई है। दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर दो होगा, बहत्तर हजार दो सौ सत्तानवे रुपए। दोस्तों यदि ये स्थिर की बजाय प्रचलित पूछ लेते तब हम कर लेते एक हजार एक, एक लाख नौ हजार आठ सौ छत्तीस हो जाता। ठीक है, तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर दो हो जाता।
दो है। महिलाओं के सशक्तिकरण हेतु इंदिरा महिला शक्ति निधि, दोस्तों ये सब इंस्पेक्टर परीक्षा में भी आया था और आज फिर रिपीट हो गया है। 18 दिसंबर 2019 उत्तर नंबर दो होगा। उत्तर नंबर दो बिल्कुल सही है दोस्तों, इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर दो होगा 18 दिसंबर 2019। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार भारत एवं राजस्थान में कार्य सहभागिता दर कितनी है? दोस्तों कार्य सहभागिता दर भारत की कितनी है? उनचालीस पॉइंट आठ, राजस्थान की कितनी है? छत्तीस पॉइंट सॉरी तैंतालीस पॉइंट छः प्रतिशत। दोस्तों तैंतालीस पॉइंट छः राजस्थान की है और भारत की है थर्टी नाइन पॉइंट एट, उत्तर नंबर दो होगा। अगला क्वेश्चन है, व्यापार सुगमता रिपोर्ट 2020 के अनुसार ease of doing business report 2019 में भारत का स्थान, यानी ease of doing business report जो कि विश्व बैंक द्वारा जारी होती है, 2019 वाली रिपोर्ट 2020 में आई, इसमें राजस्थान का तिरसठवां स्थान है दोस्तों। जबकि 2018 की रिपोर्ट जब 2019 में आई थी तब राजस्थान का स्थान सतहत्तरवां था और 77 से तिरसठ में पहुंचने में 14 स्थान सुधार हो गया। दोस्तों हम सब जानते हैं कि 2014 से लेकर के 2019 तक राजस्थान के 79 अंकों का सुधार किया है। वेरी इंपॉर्टेंट, इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर दो होगा। दोस्तों निम्न में से कौन से बजट में भारत में रेल बजट को केंद्रीय बजट में मिला दिया गया है? हम सब जानते हैं कि 2016-17 के अंदर वो बजट जो पहली बार जारी, हाँ जिंदगी में दोबारा ध्यान रखना, ये बजट किसने पेश किया, तब आपको याद रखना है दोस्तों हमारे पूर्व वित्त मंत्री जो वर्तमान में अब दुनिया में नहीं है, अरुण जेटली, जिन्होंने 2016-17 के अंदर ये बजट पेश किया था, रेल बजट को केंद्रीय बजट में शामिल कर लिया था। और हम सब जानते हैं कि दोस्तों 1921-22 के अंदर दोनों को अलग किया गया था और उसके बाद में 2016-17 में वापस मिला दिया है। उत्तर नंबर दो होगा। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन है, आयुष्मान भारत महात्मा गांधी राजस्थान स्वास्थ्य बीमा योजना के अंतर्गत नाजुक बीमारी स्वास्थ्य बीमा के आ, में स्थिति में प्रति परिवार प्रतिवर्ष दी जाने वाली राशि। दोस्तों हम सब जानते हैं कि टोटल पाँच लाख मिलते हैं, नाजुक बीमारी के लिए 4.5 लाख है और सामान्य बीमारी के लिए पचास हज़ार है। तो हमारे इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर चार हो जाएगा, नाजुक बीमारी के लिए साढ़े चार लाख। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, राष्ट्रीय आय लेखांकन में आधार वर्ष क्या है? दोस्तों बहुत ही गजब का क्वेश्चन है, यानी राष्ट्रीय जो आय का लेखांकन होता है उसमें जो बेस ईयर होता है, आधार वर्ष होता है ना, उसका क्या मतलब है? दोस्तों चार ऑप्शन आपके सामने है, सीधा मैं इसका उत्तर बता देता हूं। तीन नंबर देखो, जिस वर्ष की कीमतों का उपयोग वास्तविक जीडीपी की गणना के लिए किया जाता है। दोस्तों आधार वर्ष हम यूज करते हैं, जैसे दोस्तों मान लीजिए हम राष्ट्रीय आय में आधार वर्ष यूज करते हैं 2011-12, आज भी हम उसको स्थिर कीमतों पर लेते हैं, क्योंकि दोस्तों 2011-12 वर्ष ऐसा वर्ष था जिसमें वस्तु और सेवाओं के मूल्य में उतार चढ़ाव सबसे कम हुए थे, विचलन सबसे कम हुआ था, इस वजह से 2011-12 को हमने बेस ईयर के रूप में लिया है। ठीक है, तो बेस ईयर का मतलब यही होता है कि ताकि वास्तविक जीडीपी गणना के उपयोग में काम लिया जा सके, क्योंकि विचलन सबसे कम हुआ था। तो उत्तर नंबर तीन होगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है?
दोस्तों राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान की बात करें तो उत्तर नंबर एक देखो दोस्तों, योजना का नारा आपनी योजना आपनो विकास, वही गलत है दोस्तों, ये गलत है। इसके स्थान पर नारा क्या है? सबका साथ सबका गांव सबका विकास। दोस्तों सबसे पहले सबका साथ, सबका साथ, फिर है सबका गांव और फिर है सबका विकास। ये दोस्तों इसकी थीम है, यानी ये टैगलाइन है। दोबारा देखें, सबका साथ सबका गांव सबका विकास, ये है राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान। दोस्तों इसमें उत्तर नंबर एक होगा। पंचायत सशक्तिकरण अभियान का नाम ही बदल करके राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान कर दिया गया, बिल्कुल सही है। इस योजना में केंद्र वित्त पोषण के लिए केंद्र और राज्य के बीच में साठ चालीस, बिल्कुल सही है। और इस योजना में विशेष ध्यान जनप्रतिनिधित्वों एवं कार्मिकों के क्षमता संवर्धन पर है, ये बात भी बिल्कुल सही है। उत्तर नंबर एक होगा अस्सी में। इक्यासी नंबर क्वेश्चन है, राजस्थान बजट 2021-22 के अनुसार फिनटेक डिजिटल विश्वविद्यालय की स्थापना किस जिले में? दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर तीन जोधपुर होगा। यदि यहां पर पूछ लेता कि फिनटेक पार्क, पार्क पूछ लेता तो जयपुर कर देते। दोस्तों मैंने आपको बजट के बना के दिए थे पचास क्वेश्चन, और पचास क्वेश्चन में कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं है जो आपके आज पेपर में नहीं आया होगा। सात दो या तीन क्वेश्चन जो आए हैं वो सारे के सारे बजट उसमें से आ गए। आर्थिक समीक्षा में जितने क्वेश्चन मैंने बनाए एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं है। ये दोस्तों ऊपर वाला जो क्वेश्चन है ना, ये भी आर्थिक समीक्षा में दिया हुआ है, आप चेक कर ले तो चेक कर सकते हो। ग्रामीण विकास वाले टॉपिक में मैं एक एक टॉपिक दोस्तों बोल सकता हूँ। थोड़ी देर पहले आया था इंदिरा महिला शक्ति निधि, ये भी आया हुआ है। दोस्तों थोड़ी देर पहले आया था कार्य सहभागिता दर, ये भी पूछा हुआ है। दोस्तों केंद्रीय बजट वाला, रेल बजट वाला भी आया हुआ है, प्रति व्यक्ति आय वाला भी आया हुआ है। ठीक है, ये सारे क्वेश्चन जो है आर्थिक समीक्षा में मैंने इतने गजब तरीके से तैयार करके दिए थे दोस्तों, क्या बताऊं। अब पढ़ लिया आपने तो आपका बेड़ा पार है, नहीं पढ़ा तो आप दोष किसी को नहीं दे सकते। ठीक है दोस्तों, आप इधर उधर भागते रहते हो, जो चीज़ मिलती है, जहाँ चीज़ मिलती है उस चीज़ का पता होते हुए भी आप इधर उधर भागते हो, ये गलत बात है। यदि सच में सिलेक्शन लेना है, आप कोई भी एग्जाम पास करना चाहते हो तो मैं जो बताऊं वैसे कर लेना, ज़िंदगी में कोई सिलेक्शन रोक नहीं सकता, ये मैं गारंटी देता हूं। सबसे पहले आपको काम करना है क्या, GuruGyan Publication का टेलीग्राम चैनल अभी ज्वाइन करना है। ज्वाइन करने के बाद वहां से मेरे नंबर लेकर के डायरेक्ट आप मुझे फ़ोन कर सकते हो, डायरेक्ट आप मुझे मैसेज कर सकते हो, डायरेक्ट आप मुझे व्हाट्सअप टेक्स्ट कुछ भी कर सकते हो, कोई भी समस्या साझा कर सकते हो। दोस्तों ये सारे के सारे क्वेश्चन जो है ना, लगभग आज के पेपर में बात करूं तो मैं बात कर सकता हूं एक सौ बीस क्वेश्चन। एक सौ बीस क्वेश्चन में से सौ क्वेश्चन मान लेते हैं, बाकी क्योंकि बीस क्वेश्चन करंट जीके के हैं और बीस पच्चीस क्वेश्चन मैथ रीजनिंग के, वो निकाल दो। सौ क्वेश्चन जो बताए हैं ना जीके वाले, इनमें से नाइन्टी क्वेश्चन दोस्तों हूबहू अपनी टेस्ट सीरीज, अपने वीडियो कंटेंट में से, आर्थिक समीक्षा से, बजट वाले टॉपिक में से हूबहू क्वेश्चन उठ करके आए हैं। और आप यदि प्रूफ चाहते हो तो आपको GuruGyan Publication का टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना चाहिए, वहां पर मैं प्रत्येक क्वेश्चन का प्रूफ डाल दूंगा।
अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर लिए चलता हूं। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर एक हो गया। इक्यासी नंबर है फिनटेक डिजिटल यूनिवर्सिटी। दोस्तों ये जोधपुर में है और फिनटेक यूनिवर्सिटी की बात करें तो जोधपुर में, जबकि फिनटेक पार्क की बात करें तो जयपुर में। अगला क्वेश्चन आपके सामने। दोस्तों ये सारे के सारे मैंने आर्थिक समीक्षा में डाल रखे हैं। देखो निम्नलिखित में से कौन आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के क्रियान्वयन हेतु उत्तरदायी है? दोस्तों हम सब जानते हैं कि आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना ये वो योजना है जो देश भर के दस पॉइंट समथिंग दस पॉइंट चौहत्तर करोड़ परिवारों को दोस्तों क्या दे रहा है, ये स्वास्थ्य बीमा जन आरोग्य योजना है, ठीक है, ठीक है। और ये योजना दस पॉइंट चौहत्तर करोड़ परिवार यानी देश भर के पचास करोड़ लोगों को क्या दे रहा है, स्वास्थ्य बीमा दे रहा है पाँच लाख का। और दोस्तों इसका क्रियान्वयन कौन कर रहा है, राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण। उत्तर नंबर एक होगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, राजस्थान में सतत विकास लक्ष्यों के प्रभावी क्रियान्वयन हेतु निम्न में से किस विभाग को नोडल विभाग बनाया गया है? दोस्तों सतत विकास लक्ष्य आपको पता ही होगा, संयुक्त राष्ट्र यूएन ने बनाए थे और 2030 नाम से बनाए थे। और आपको यह भी पता होगा कि सतत विकास जो लक्ष्य है ये टोटल सत्रह है, सत्रह विकास लक्ष्य है और एक सौ उनहत्तर क्या है, उपलक्ष्य है। और हमारे यहाँ राजस्थान के अंदर दोस्तों ए, इसको हम बोल सकते हैं इंग्लिश में सतत विकास लक्ष्य के लिए एस डी जी एक पॉइंट जीरो और दो पॉइंट जीरो। एक पॉइंट जीरो में पहले स्थान झुंझुनू का था, दो पॉइंट जीरो में पहला स्थान कोटा का है। ये क्वेश्चन भी आ चुके हैं। हमारे इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर क्या होगा, आयोजना विभाग, उत्तर नंबर तीन होगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने, राजस्थान की परवन बहुउद्देशीय सिंचाई परियोजना। कुछ नहीं दोस्तों, परवन बहुउद्देशीय सिंचाई योजना 2017-18 में लाई गई थी और परवन नदी है उस पर लाई गई थी। तत्कालीन मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे सिंधिया लेकर के आई थी। और दोस्तों इस योजना के माध्यम से कोटा संभाग लाभान्वित है, लेकिन कोटा संभाग का बूंदी जिला नहीं है। दो दो देख, देख लो क्या उत्तर होगा, झालावाड़ बारह कोटा, उत्तर नंबर एक बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, औद्योगिक उत्पादन निर्देशांक जो कि भारतीय अर्थव्यवस्था में औद्योगिक क्रियाओं का मापक है, इसमें क्या सम्मिलित नहीं किया गया है? एक आसान सा क्वेश्चन है दोस्तों। औद्योगिक उत्पादन सूचकांक का वर्तमान में आधार वर्ष 2011-12 है और इसको जारी कौन करता है, एनएसओ जारी करता है। दोस्तों एनएसओ जारी करता है। 2017 में इसका आधार वर्ष 2004-5 से बदल करके 2011-12 कर दिया है। औद्योगिक उत्पादन सूचकांक जो है दोस्तों इसमें तीन चीजें शामिल होती है, नंबर एक खनन, नंबर दो विनिर्माण, नंबर तीन विद्युत। तो इस प्रकार से उत्तर नंबर एक होगा, गैस और जलापूर्ति शामिल नहीं है। छियासी नंबर क्वेश्चन है, 2021-22 के राजस्थान बजट में विद्युत पर कुल व्यय का प्रस्तावित योजना व्यय। दोस्तों उत्तर नंबर दो चौदह पॉइंट बत्तीस प्रतिशत होगा। चार नंबर ऑप्शन है बावन पॉइंट उन्नीस। दोस्तों ये किस पर होता है, सामुदायिक सेवा पर, जबकि दो नंबर उत्तर है ये विद्युत पर है। विद्युत पर दूसरा ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, एक अप्रैल 2020 को भारत सरकार द्वारा शुरू की गई अटल भूजल स्कीम में सहायता उपलब्ध कराने वाली संस्था कौन सी है? दोस्तों चार ऑप्शन आपके सामने हैं। एशियाई विकास बैंक गलत है, पुनर्निर्माण और विकास हेतु यूरोपीय बैंक गलत है, विश्व बैंक उत्तर सही है। दोस्तों दोस्तों विश्व बैंक उत्तर सही होगा। अटल भूजल योजना वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, उत्तर नंबर तीन विश्व बैंक होगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, राष्ट्रीय कृषि विस्तार और तकनीकी मिशन में। दोस्तों ये सारे आंकड़े जो चीज़ मैं बता रहा हूँ, बोलता जा रहा हूँ, ये आर्थिक समीक्षा में आप एग्रीकल्चर वाले में देखो दोस्तों, ये एग्रीकल्चर आर्थिक समीक्षा में बहुत शानदार तरीके से दे रखा है, ये अटल भूजल भी दे रखा है, और दोस्तों ये भी दे रखा है, ये गैस और जलापूर्ति वाला ये भी दे रखा है, ये परवन वाला भी दे रखा है। कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो आर्थिक समीक्षा से नहीं आया है, सारे के सारे जो मैंने तैयार किए उसमें से आया है, आप देख सकते हैं। दोस्तों ये क्वेश्चन देखो, यहाँ हम अट्ठासी नंबर क्वेश्चन की बात करेंगे। दोस्तों राष्ट्रीय कृषि विस्तार तकनीकी मिशन जो है इसमें केंद्र राज्य वित्त पोषण है साठ चालीस, साठ चालीस में से केंद्र देखो केंद्र का साठ राज्य का चालीस, उत्तर नंबर दो हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है बाजार मूल्यों पर शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद। दोस्तों इसको हम ऐसे समझ सकते हैं, ये हमारी जीडीपी है। दोस्तों जीडीपी है, इसमें से हम क्या करेंगे दोस्तों, एनआईएफए जोड़ेंगे, एनआईएफए। मैंने दोस्तों राजस्थान की आर्थिक समीक्षा में ये चीज़ बताई भी थी। यहाँ पर आ जाएगा दोस्तों हमारा जीएनपी, जीएनपी आ जाएगा, ठीक है। जैसे ही आप जीडीपी में NIFA net income from abroad जोड़ देंगे तो क्या आ जाएगा, जीएनपी आ जाएगा। और जीएनपी में से दोस्तों हम डेप्रिसिएशन घटा दें, यदि मूल्यह्रास घटा दें तो यहाँ पर एनएनपी एट मार्केट प्राइस आ जाएगा। क्या आ जाएगा, एनएन एट मार्केट प्राइस। दोस्तों हमारा चौथा ऑप्शन देखो, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट यानी जीएनपी एट मार्केट प्राइस, ये भी मार्केट प्राइस पर है, एमपी मार्केट प्राइस पर है। में से क्या करना है, डेप्रिसिएशन घटाना है। उत्तर नंबर चार की है, क्या मिल जाएगा, एनएनपी एट मार्केट प्राइस, सकल राष्ट्रीय उत्पाद एट मार्केट प्राइस, उत्तर नंबर एक हो जाएगा। दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट, शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद आ जाएगी बाजार मूल्यों पर। इस प्रकार से उत्तर नंबर चार बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, लघु और सीमांत किसानों को पेंशन के उद्देश्य से प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना। दोस्तों उत्तर नंबर एक बारह सितंबर 2019, उत्तर नंबर एक होगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है इक्यानवे नंबर, पिछली सदी में वैश्विक औसत तापमान में कितनी वृद्धि हुई है? दोस्तों पिछली सदी में वैश्विक तापमान में एक पॉइंट आठ डिग्री फारेनहाइट की वृद्धि हुई है। दोस्तों ये क्वेश्चन राजस्थान पॉल्यूशन बोर्ड ने भी पूछ लिया, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने भी पूछ लिया है, ये क्वेश्चन आ चुका है दोस्तों दो तीन बार, आईबीपीएस ने भी पूछ लिया है क्वेश्चन एक पॉइंट आठ डिग्री फारेनहाइट। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, स्टेथोस्कोप में रोगी की दिल की धड़कन की ध्वनि डॉक्टर के कानों तक पहुंचती है। दोस्तों आपको याद होगा, जब भी कोई डॉक्टर हो, चाहे कोई नर्स हो, चाहे कंपाउंडर हो, बहुत सारे लोग गलों में एक पट्टा सा डाल करके घूमते हैं, उसको बोलते हैं स्टेथोस्कोप। दोस्तों ये हार्ट बीट मापने में या हृदय की धड़कन जो होती है उसका पता लगाने में काम आता है। तो धड़कन की ध्वनि जो है वो डॉक्टरों तक किस रूप में पहुंचती है? दोस्तों चार ऑप्शन आपके सामने है। मल्टीपल रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड, ध्वनि के बहुपरावर्तन पर होती है, ठीक है, उत्तर नंबर चार होगा दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, बायोमास का एक उल्टा पिरामिड किस पारिस्थितिकी तंत्र में पाया जाता है? दोस्तों बायोमास का बायोमास का मतलब होता है भार।
ठीक है, बाहर की बात करें तो दोस्तों मैं सीधा समुद्र पर आ जाता हूं। मान लीजिए समुद्र है दोस्तों, इस समुद्र के अंदर सबसे छोटे जीव शैवाल वगैरह है जो उत्पादक होते हैं। उत्पादक कौन होते हैं? शैवाल वगैरह होते हैं, छोटे पौधे होते हैं ना, जलीय पौधे जिनको बोलते हैं। दोस्तों ये सूर्य से ऊर्जा प्राप्त करके क्या करते हैं? ऊर्जा प्राप्त करते हैं, अर्थात वो उत्पादक है। तो दोस्तों इन पर निर्भर होते हैं दूसरे जानवर, और सबसे बड़े समुद्र के अंदर होते हैं दोस्तों व्हेल मछली हो गई, बड़ी बड़ी मछलियाँ, बड़े बड़े जानवर, उनका भार सबसे ज़्यादा होता है। तो दोस्तों उत्पादक दोस्तों ऐसे होगा, उत्पादकों का भार सबसे कम, फिर उन पर निर्भर जो होता है उपभोक्ता, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक उपभोक्ता, इनका भार सबसे ज़्यादा। तो ये उल्टा हो गया ना, उल्टा पिरामिड हो गया। तो इस प्रकार से उत्तर नंबर तीन समुद्री, समुद्री होगा, उत्तर नंबर तीन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने दोस्तों ये क्वेश्चन है चौरानवे नंबर, माता गर्भस्थ शिशु आर एच कारक रक्त प्रकार विसंगति की समस्या उत्पन्न हो सकती है यदि माता, दोस्तों यहां पर इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर तीसरा देखो, R H negative R H positive. मान लीजिए माता नेगेटिव हो और यदि पिता यानी किसी बच्चे का पिता पॉजिटिव हो, ऐसी स्थिति में दोस्तों दोनों के जब बच्चा होगा तो यहां माता के शरीर में एक प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। ठीक है दोस्तों, माता के यहाँ माता की आरबीसी जो है वो नष्ट हो सकती है दोस्तों गर्भस्थ शिशु के कारण। इसमें होता क्या है कि दोस्तों जैसे ही पिता आर एच पॉजिटिव है, माता आर एच नेगेटिव है, तो इसकी वजह से माता के पेट में जो बच्चा पल रहा है, जो बच्चा पल रहा है वो आर एच पॉजिटिव है, और जैसे ही वो बच्चा गर्भ से बाहर आएगा, जन्म लेगा, तो उसका ब्लड माँ के ब्लड में मिल जाएगा। ऐसी स्थिति में माँ के अंदर दोस्तों एंटीबॉडी बन चुकी है, एंटीबॉडी बन चुकी है। अब एंटीबॉडी माँ के शरीर में बन गई, पहला बच्चा तो स्वस्थ हो गया, लेकिन जब दूसरा बच्चा जन्म लेगा, दूसरा बच्चा पेट में आएगा, जन्म लेगा, तब ऐसी स्थिति में दोस्तों फिर वो माँ के खून में दूसरे बेटे का खून जाएगा, तब पहले से बनी हुई एंटीबॉडी और दूसरे बच्चे की एंटीबॉडी आपस में टकराएगी। एंटीबॉडी जब आपस में टकराती है तो दोस्तों क्या होती है, आरबीसी नष्ट हो जाती है। इस प्रकार से उत्तर नंबर तीन होगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है दोस्तों, 16.9 के चित्र अभिमुखता अनुपात पिक्चर ऑस्पेक्ट रेशियो के साथ प्रदर्शन विभेदन डिस्प्ले रिजोल्यूशन। दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर एक होगा, उन्नीस सौ बीस इंटू एक हज़ार अस्सी, उत्तर नंबर एक बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, जापानी इंसेफेलाइटिस का कारक विषाणु मनुष्य शरीर के किस हिस्से को प्रभावित करता है? नंबर एक आरबीसी, नंबर दो फेफड़े, नंबर तीन त्वचा, मस्तिष्क। दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर चार मस्तिष्क होगा। अगला क्वेश्चन है, दुर्दम मेलिग्नेंट मलेरिया। दोस्तों चार ऑप्शन आपके सामने हैं, Plasmodium ovale, Plasmodium malaria, Plasmodium falciparum, Plasmodium vivax. दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर तीन प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम होगा। उत्तर नंबर तीसरा बिल्कुल सही है। कड़कनाथ एक किस्म है दोस्तों, ये मुर्गे की है, आपको याद होगा कड़कनाथ जो मुर्गा है ये मध्य प्रदेश का प्रसिद्ध है, वेरी इंपॉर्टेंट। उत्तर नंबर तीन काले रंग का मुर्गा होता है कड़कनाथ, उत्तर नंबर तीन है।
अगला क्वेश्चन आपके सामने 99 नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी आवृत्ति इन सेट जी सेट उपग्रह संचार हेतु उपयोग में नहीं ली जाती? दोस्तों सी भी होती है, के भी होती है, के ए बी और के यू बी, लेकिन एम ए एफ नहीं होता, उत्तर नंबर 4 होगा। अगला क्वेश्चन है 100 नंबर, क्वांटम डॉट क्या है? दोस्तों एक कल्पित नैनो रोबोट गलत है, उत्तर नंबर 2 बिल्कुल सही है, अर्धचालक नैनो संरचना होती है, यानी यह सेमीकंडक्टर नैनो स्ट्रक्चर होती है, उत्तर नंबर 2 बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का राज्य पुष्प कौन सा है? रोइडा टिकुमेला अंडुलेटा, जिसका वैज्ञानिक नाम है, उत्तर नंबर 3 बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के अधीन कार्यरत राज्य रिमोट सेंसिंग एप्लीकेशन सेंटर, दोस्तों ये जोधपुर में है, उत्तर नंबर 2 बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से विटामिन वसा में घुलनशील है? दोस्तों केवल और केवल सी और बी, ये दो ऐसे विटामिन हैं जो जल में विलयशील होते हैं, बी और सी, बाकी सारे बच गए, सारे के सारे विटामिन होते हैं वो वसा में होते हैं। तो उत्तर नंबर 3 होगा दोस्तों, 3 नंबर बिल्कुल सही है। 104 नंबर क्वेश्चन है, M O E M S का पूरा नाम क्या है? दोस्तों दूसरा ऑप्शन देखो, micro opto electro mechanical system, उत्तर नंबर 2 बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है 21वें ट्राइसेमी। दोस्तों सब इंस्पेक्टर परीक्षा में ये क्वेश्चन आया था और आपके पटवार में भी क्वेश्चन आया था, 21वें ट्राइसेमी क्या है? दोस्तों 21वां ट्राइसोमी क्या होता है? हम सब जानते हैं कि मनुष्य में चौवालीस प्लस एक्स एक्स या एक्स वाई गुणसूत्र होते हैं। दोस्तों ये जो चौवालीस होते हैं इनको हम अलैंगिक गुणसूत्र कहते हैं, और जो एक्स एक्स और एक्स वाई जो होते हैं इनको क्या कहते हैं? ये लैंगिक गुणसूत्र होते हैं। अब ये जो चौवालीस है इसमें से जो इक्कीसवां जोड़ा है, क्योंकि ये जो चौवालीस है ये बाईस जोड़े हैं, बाईस जोड़े हैं, प्रत्येक जोड़े में दो गुणसूत्र होते हैं। अब इसमें से जो इक्कीसवां गुणसूत्र ये जोड़ा होता है तो उसमें दो गुणसूत्र पहले से होते हैं, एक गुणसूत्र और बढ़ जाए दोस्तों इसे इक्कीसवें ट्राइसोमी कहते हैं, क्योंकि इक्कीसवें जोड़े में पहले से दो गुणसूत्र है, एक गुणसूत्र और बन जाने से इक्कीसवें ट्राइसोमी हो गए, और इसे कहते हैं दोस्तों Down syndrome. Down syndrome mongolism को कहते हैं। उत्तर नंबर तीन दोस्तों चार होगा, अर्थात मंगोलिज्म, डाउन सिंड्रोम, चौड़ी ललाट, गर्दन थोड़ी नीचे और ललाट बड़ा होता है दोस्तों, उत्तर नंबर चार डाउन सिंड्रोम होगा। अगला क्वेश्चन एक सौ छह नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सा एक जूनोटिक रोग नहीं है? दोस्तों जूनोटिक रोग का मतलब होता है ऐसा रोग जो कि पशुओं से मनुष्य में आता है, ठीक है। तो हम सब जानते हैं कि पशुओं से मनुष्य में बहुत सारे रोग आते हैं। रेबीज की बात करें तो दोस्तों कुत्ता काट ले, बिल्ली काट ले, ऊंट काट ले, कोई भी जानवर ऐसा जिनमें रेबीज वायरस है वो काट ले तो मनुष्य में आ जाता है। दोस्तों प्लेग की बात करें तो चूहे काटते हैं, चूहे के जो मुख होता है या चूहे के ऊपर शरीर पर दोस्तों एक पिस्सू होता है, प्लीज जिसको हम बोलते हैं पिस्सू, जो रक्त चूसने वाला कीड़ा, उसकी वजह से होता है। उसके बाद में दोस्तों सार्स की बात करें तो सार्स का पूरा नाम होता है सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, ये भी दोस्तों पशुओं से आता है। तो ये तीनों के तीनों जूनोटिक होते हैं। लेकिन हमारा जो उत्तर नंबर दो है जिसका नाम है म्यूकोरमाइकोसिस, दोस्तों जिसको हम बोलते हैं ब्लैक फंगस, दोस्तों यही जो है वो जूनोटिक नहीं है, उत्तर नंबर दो होगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में सौर वैद्यशाला कहाँ स्थापित है? दोस्तों सौर वैद्यशाला उदयपुर में, उत्तर नंबर एक बिल्कुल सही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, भारत वन रिपोर्ट 2019 के अनुसार निम्न में से किस जिले में बहुत घना जंगल क्षेत्रफल न्यूनतम है? दोस्तों बहुत घना क्षेत्रफल न्यूनतम है, यानी एक प्रकार से ये दोस्तों वनों का प्रतिशत पूछ रहा है। ठीक है, हम सब जानते हैं कि राजस्थान के अंदर वन रिपोर्ट 2019 के अनुसार सबसे ज्यादा वन कहाँ है दोस्तों? यूएपीबी, यूएपीबी आपको याद होगा, उदयपुर, अलवर, प्रतापगढ़, बारां। और सर्वाधिक प्रतिशत कहाँ है? यूपीएससी दोस्तों, उदयपुर, प्रतापगढ़, सिरोही, करौली। ठीक है, ये तो हो गया सर्वाधिक की बात और सर्वाधिक प्रतिशत की बात। अब यदि पूछा जाए आपसे कि न्यूनतम वन क्षेत्र कहाँ है दोस्तों, न्यूनतम वन क्षेत्र कहाँ है, तो ये भी अच्छा क्वेश्चन है और एक न्यूनतम प्रतिशत पूछ लिया गया है आपसे। तो दोस्तों एक शब्द आपको याद रखना है, चूहा जोगा। मैंने बहुत बार बताया आपको चूहा जोगा, ये है दोस्तों न्यूनतम वन क्षेत्र, यानी वन क्षेत्र की बात है, न कि प्रतिशत की। प्रतिशत के लिए आपको इस बंदे ने लिख रखा है जो चना, मैंने ही बताई थी ये ट्रिक, ये आपको याद रखनी है दोस्तों, जो चना, ये प्रतिशत की बात है। अब यदि क्षेत्रफल पूछा जाए तो चूरू का सबसे कम है, थोड़ा ज़्यादा हनुमानगढ़ का है, उससे थोड़ा ज़्यादा जोधपुर का है और उससे थोड़ा ज़्यादा गंगानगर का है। ये तो है क्षेत्रफल, लेकिन प्रतिशत पूछा गया है दोस्तों, घना जंगल क्षेत्रफल प्रतिशत, तो जोधपुर सबसे कम क्षेत्र प्रतिशत किसका है? वनों का, जोधपुर का, उसके बाद में चूरू और उसके बाद में नागौर। तो इस प्रकार से दोस्तों उत्तर नंबर दो हो जाएगा जोधपुर। अगला क्वेश्चन है, रक्षा अनुसंधान व विकास संस्थान यानी डीआरडीओ, डीआरडीओ का आदर्श वाक्य क्या है? बलस्यम मूलम विज्ञानम, उत्तर नंबर एक होगा। दोस्तों संपीड़ित प्राकृतिक गैस सीएनजी का मुख्य घटक, हम सब जानते हैं कि सीएनजी का मुख्य घटक मीथेन होता है। मीथेन के साथ दोस्तों एथेन भी होती है, प्रोपेन भी होती है, लेकिन लगभग 80% के आसपास इसमें क्या होती है? मीथेन होती है। ठीक है, चलिए दोस्तों 110 के बाद सीधा लिए चलता हूं 131 नंबर। दोस्तों मैंने मैथ और रीजनिंग हटा करके लास्ट में लगाई है, मैं उनके उत्तर आपको लास्ट में बताऊंगा। अब मैं चल रहा हूं निर्यातक बनने की बात। 131 नंबर क्वेश्चन, निर्यातक बनने के आकांक्षी लोगों के लिए प्रारंभ किया गया मिशन निर्यातक बनो प्रवर्तित किया गया है। दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर चार होगा, उद्योग विभाग राजस्थान सरकार और रिको के द्वारा। उत्तर नंबर चार बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने है, भारत की प्रथम कृषि आधारित कुसुम सौर ऊर्जा संयंत्र दोस्तों परियोजना को राजस्थान के किस गांव में? दोस्तों भालोजी गांव, कोटपुतली तहसील का भालोजी गांव है। दोस्तों यहां पर कुसुम योजना के घटक ए, क्योंकि दोस्तों हम सब जानते हैं कि कुसुम योजना के घटक तीन है। घटक ए के अंदर साफ साफ लिखा हुआ है कि कोई किसान जिसके पास बंजर भूमि है तो वो पॉइंट दो मेगावाट से लेकर के दो मेगावाट तक, यानी 500 किलोवाट से लेकर 2 मेगावाट तक के संयंत्र स्थापित कर सकता है। उसके बदले में उसे 60% की सब्सिडी दी जाएगी। केंद्र सरकार 30%, राज्य सरकार 30% और 30% लोन मिलेगा, 10% उस किसान को खुद को लगाना होगा। ऐसा ही हुआ दोस्तों भालोजी गांव में, और कोटपुतली का ये गांव है जहां पर राजस्थान का पहला कुसुम सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित हुआ है। दोस्तों राजस्थान का दूसरा यदि आपसे पूछा जाए तो वो गढ़सीसर है, सरदार शहर तहसील का गांव है। अगला क्वेश्चन आपके सामने 133 नंबर, आपूर्ति श्रृंखला लचीलापन C S C R I के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक नंबर है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के संबंध में आपूर्ति श्रृंखला लचीलापन एक दृष्टिकोण है जो एक देश की किसी अप्रत्याशित स्थिति में आयात की निर्बाध आपूर्ति को सुनिश्चित करने में मदद करता है। दोस्तों पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है। यह पांच देशों की एक पहल है, भारत उसमें शामिल उनमें से एक है। दोस्तों ये बात गलत है, केवल उत्तर एक होगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन टोक्यो ओलंपिक 2021 में सिल्वर पदक विजेता है रहे हैं? दिए गए कूट में से सही उत्तर का चयन करें। दोस्तों इसमें रवि कुमार दहिया कुश्ती है, पैंसठ इसने दोस्तों पैंसठ के जी पैंसठ के जी में इन्होंने रवि कुमार दहिया ने रजत पदक जीता। और मीराबाई चानू, दोस्तों मीराबाई चानू जो है इन्होंने भारोत्तोलन में क्या जीता? रजत पदक जीता है। तो ए और डी होगा, उत्तर नंबर दो सही है। जबकि पीवी सिंधु बैडमिंटन के अंदर कांस्य पदक जीता, बजरंग पुनिया उनहत्तर केजी में कांस्य पदक जीता। तो इस प्रकार से दोस्तों एक सौ चौंतीस नंबर क्वेश्चन का उत्तर नंबर दो बिल्कुल सही है। नजीब मिकाती कौन है? दोस्तों नजीब मिकाती लेबनान के प्रधानमंत्री है, उत्तर नंबर चार होगा, लेबनान के प्रधानमंत्री। अगला क्वेश्चन एक सौ छत्तीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन marathon war leadership in combat in Afghanistan नामक पुस्तक का लेखक है? दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर तीन जेफरी सलोसर होगा। इटली ने किस देश को हरा करके E U E F A Euro 2020 का जीत लिया है? दोस्तों इंग्लैंड, उत्तर नंबर तीन होगा। एक सौ अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, कॉलेज विद्यार्थियों को डिजिटल अकादमी सामग्री की सहायता प्रदान करने के लिए राजस्थान सरकार ने एक ऐप को लॉन्च किया है, इस ऐप का नाम क्या है? दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर तीन माई बुक लो, उत्तर नंबर तीन होगा। अगला क्वेश्चन है, पुस्तक संस्कृति री सनातन दीठ, संस्कृति री सनातन दीठ के लेखक कौन है? दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर दो भंवर सिंह सामोर है। दोस्तों हम सब जानते हैं कि केंद्रीय साहित्य अकादमी द्वारा राजस्थानी भाषा का पुरस्कार इस बार दिया गया था भंवर सिंह सामोर को, और उनकी रचना है संस्कृति संस्कृति सनातन दीठ, उत्तर नंबर दो होगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किस संविधान संशोधन अधिनियम को 18 अगस्त 2021 को मंजूरी दी है? दोस्तों एक सौ पांचवां संविधान संशोधन। आपको याद दिला देता हूं दोस्तों, आपको याद होगा ओबीसी आयोग को यानी पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा देने के लिए संविधान संशोधन एक सौ दोवां लाया गया था। आगे चल करके दोस्तों इसको एक सौ पांचवां संविधान संशोधन के रूप में इसे में संशोधन किया गया। ये कहा गया कि पहले दोस्तों एक सौ दो के तहत कुछ राज्यों की दोस्तों पावर थी वो छीन ली गई थी कि ओबीसी वर्ग के अंदर शामिल करने के लिए कौन कौन सी जातियों को शामिल करना है, ये दोस्तों राज्यों का विषय होता था। लेकिन एक सौ दोवें संविधान संशोधन के माध्यम से ये छीन लिया। बाद में आगे चल करके एक सौ पांचवां संविधान संशोधन के माध्यम से दोस्तों क्या कर लिया गया, राज्यों को ये वापस दे दिए गए अधिकार कि वो ओबीसी में किस किस जाति को शामिल करना ये निर्धारण राज्य करेंगे। ठीक है, तो इस प्रकार से उत्तर नंबर दो बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है धोलावीरा के बारे में। धोलावीरा गुजरात में हाल ही में खबरों में क्यों था? दोस्तों यह स्थल आतंकी हमले का शिकार हुआ, ये गलत है। टाइगर रिजर्व ये गलत है। दोस्तों यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया, ये बिल्कुल सही है, उत्तर नंबर तीन होगा। दोस्तों ये हड़प्पाकालीन सभ्यता स्थल है धोलावीरा, उत्तर नंबर तीन होगा। अगला क्वेश्चन है तियानवेन। दोस्तों तियानवेन ये क्वेश्चन कई बार आ चुका दोस्तों, ये एक प्रकार से मंगलयान है, हम कह सकते हैं कि चीन का अंतरिक्ष यान है। दोस्तों उत्तर नंबर तीन होगा, चीन का अंतरिक्ष यान। ठीक है, अगला क्वेश्चन है तेईस मार्च दो हज़ार इक्कीस को हंगर हॉट स्पॉट रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की गई? दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर दो एफ ए ओ खाद्य और कृषि संगठन यानी food and agriculture organisation and W E P, Uttar number दो होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है अंतर्राष्ट्रीय एनी अवार्ड 2020, अंतर्राष्ट्रीय एनी अवार्ड 2020 किसे दिया गया है? अमित शाह, सत्यनारायण रेड्डी। दोस्तों उत्तर नंबर तीन होगा सी एन राव को। दोस्तों सी एन राव भारत के अंदर नैनो टेक्नोलॉजी के जनक है सी एन राव। दोस्तों उत्तर नंबर तीन होगा। भारत रत्न भी आपको याद होगा सचिन तेंदुलकर के साथ 2014 में इनको मिला था सी एन राव को। उत्तर नंबर तीन जिनको हाल ही में एनी अवार्ड मिला है, उत्तर नंबर तीन होगा। अगला क्वेश्चन है नाबी एम जी। दोस्तों नाबी एम जी के बारे में जितना कुछ बताया जा सके उतना कम है। नाबी एम जी क्या है? दोस्तों नाबी एम जी क्या है? ये गेहूं की एक किस्म है। दोस्तों ये काला गेहूं है। कैसा गेहूं है? काला गेहूं। यदि आपसे पूछा जाए कि गेहूं की, काले गेहूं की ये किस्म किसने विकसित की? दोस्तों पंजाब के मोहाली में स्थित नेशनल एग्री फूड बायोटेक्नोलॉजी द्वारा दोस्तों ये किस्म जारी की गई है। गेहूं की एक किस्म है नाबी एमजी। उत्तर नंबर दो। दोस्तों आपको याद होगा कि थोड़े दिन पहले ये चर्चा में आई थी जब बीकानेर के डूंगरगढ़ तहसील के एक किसान ने काला गेहूं उगाया था। दोस्तों इस गेहूं में कैंसर, डायबिटीज आदि के बहुत ही ज़्यादा गुण होते, इनके विरुद्ध जो गुण होते हैं। ठीक है, उत्तर नंबर दो होगा। अगला क्वेश्चन एक सौ छियालीस नंबर, निम्नलिखित में से किसने टाइम 2021 लिस्ट 2021 list of 100 most influential people में स्थान प्राप्त किया? दोस्तों नरेंद्र मोदी भी है, ममता बनर्जी भी है, अडार पूनावाला जो कि ये भी है, और मंजा पी मंजूषा पी कुलकर्णी, यानी चारों ही उत्तर सही है। दोस्तों हुआ क्या, मोदी के अलावा हम कुलकर्णी की बात करेंगे। दोस्तों कुलकर्णी कौन है? Asian Pacific polity and planning की क्या है दोस्तों, कार्यकारी निदेशक है। ठीक है, यानी Asian Pacific policy and planning council की कार्यकारी निदेशक है, ये भी शामिल हुई है। और दोस्तों अदार पूनावाला कोविशील्ड जो दवा बन रही है उसके अंदर जो हमारी हैदराबाद की जो लैब है वायरोलॉजी, उसके भी ये चेयरपर्सन है। तो इस प्रकार से दोस्तों ये चारों ही सही है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, टोक्यो पैरा ओलंपिक 2020 के समापन समारोह में कौन सा खिलाड़ी भारतीय ध्वजवाहक बना? दोस्तों पैरा ओलंपिक की बात करें तो पैरा ओलंपिक में जाते वक्त किसने किया, आते वक्त किसने किया, दोनों इंपॉर्टेंट बात है। आते वक्त यानी आते वक्त ध्वजवाहक कौन बना? दोस्तों आते वक्त बना अवनी लखेरा। अवनी लखेरा वो वो लड़की है जो राजस्थान की है और इसने 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में कांस्य पदक दोस्तों 50 50 मीटर में कांस्य जीता और 10 मीटर में गोल्ड जीता। आते वक्त ये ध्वजवाहक बनी थी। उत्तर नंबर चार होगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, भाविना पटेल टेबल टेनिस की खिलाड़ी है। निषाद कुमार, दोस्तों निषाद कुमार ऊंची कूद के हैं। हरविंदर सिंह दोस्तों तिरवान तीरंदाजी के हैं, सरदार जी जिन्होंने अंतिम सबसे अंत में कांस्य पदक जीता था। प्रतियोगिता का समापन हरविंदर सिंह ने किया था। देवेंद्र झाझड़िया भाला फेंकते हैं और भाला फेंक में भी इनकी कैटेगरी कौन सी है? एफ छियालीस है दोस्तों, एफ छियालीस। इस प्रकार से हम देख सकते हैं इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर दो होगा, बिल्कुल सही है। एक सौ उनचास नंबर क्वेश्चन है, मार्च 2021 में भारत ने निम्नलिखित में से किस देश के साथ आपदा प्रबंधन सहनीयता और समन के क्षेत्र में समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? एक सौ उनचास नंबर क्वेश्चन का उत्तर नंबर चार बांग्लादेश होगा। 150 और आखिरी क्वेश्चन है आपके सामने है, राजस्थान जन आधार प्राधिकरण अध्यादेश कब लागू हुआ? दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर नंबर एक अठारह दिसंबर 2019 को। दोस्तों ये पेपर पूरा हो गया है। अब केवल और केवल मैथ और रीजनिंग बच गई है, ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों मैथ और रीजनिंग के साथ साथ ये जो पूरा पेपर है इसका उत्तर सहित पेपर की पीडीएफ मैं GuruGyan Publication के टेलीग्राम चैनल पर थोड़ी देर के बाद डाल दूंगा, वहां से ये पूरा पेपर आप ले सकते हो। दोस्तों जहां तक है मैं पूर्ण होश और हवास के साथ कह सकता हूं कि एकदम सटीक आंसर की है। राजस्थान में सबसे सटीक आंसर की GuruGyan Publication के टेलीग्राम चैनल पर और यूट्यूब चैनल पर ही मिलती है, आपको पता ही है। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर कोई तुक्के नहीं चलते हैं, केवल ऑथेंटिक चीज़ें मिलती है। हाँ, एक चीज़ और बता देता हूँ दोस्तों, मैं कोई भी चीज़ बताता हूँ ना वो गवर्नमेंट सोर्स होता है, GOVT source, यानी राजस्थान और भारत सरकार की साइट से उठा करके कोई मैटर जो है, कोई भी चीज़ मैं बोलता हूँ ये भारत सरकार की, राजस्थान सरकार की साइट से उठ करके आई आती है चीज़ें, यानी इनका सोर्स जो होता है, स्रोत जो होता है वो सरकारी होता है। ये बात आपको याद रखनी चाहिए दोस्तों। यदि आप, क्योंकि दोस्तों आज का पेपर देखने के बाद मैंने बहुत सारे विद्यार्थियों से मिला तो सबके चेहरे उतरे हुए थे, क्यों उतरे वो मेरे समझ में नहीं आया। इसके पीछे एक बड़ा रीज़न मैं मान सकता हूं कि वो किस बड़ी बड़ी कोचिंगों के नाम सुन करके उनके पीछे भागते हैं, जबकि हम सबको पता है कि किसी भी कोचिंग के आज के इस पूरे डेढ़ सौ में से पचास क्वेश्चन भी नहीं आए हैं, ये आपको पता है, ये आप सब जानते हो। लेकिन दोस्तों एक बात मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि पुराने क्वेश्चन यदि आपने कर लिए, दो आरपीएससी का 2011 से 2021, कर्मचारी चयन बोर्ड के 2015 से 2021, यदि क्वेश्चन का सॉल्यूशन आपने कर लिया तो आपका सिलेक्शन कोई ज़िंदगी में रोक नहीं सकता। अब यदि आप इनका बैठो एक एक पेपर का सेलेक्ट, भाई आप सोचो कि मैं एक एक पेपर को देखूं, तब ये संभव संभव चीज़ नहीं है। तो क्या करना चाहिए, GuruGyan Publication के यूट्यूब चैनल पर प्लेलिस्ट में जाओ, जहां पर राजस्थान और भारत की पॉलिटी का 40 घंटे का वीडियो है, जिसमें आरपीएससी के टोटल पेपर का सॉल्यूशन है। दोस्तों इसके साथ में राजस्थान की और भारत की ज्योग्राफी 25-25 घंटे के वीडियो है, सारे पेपर का सॉल्यूशन किया हुआ है। आज के पेपर में दोस्तों 80 से लेकर 90 क्वेश्चन तो रिपीट हुए हैं, ऐसी बात नहीं है। आर्थिक समीक्षा की बात करें तो भी रिपीट हुए हैं दोस्तों। थोड़े दिन पहले चाहे वो एचएम का एग्जाम हो, चाहे आपके सब इंस्पेक्टर का एग्जाम हो, चाहे पटवारी का एग्जाम हो, चाहे उससे पहले जो आपके आरपीएससी के और भी कोई एग्जाम हो, जैसे टेस्टिंग ऑफिसर का एग्जाम हो, है ना, इन सब एग्जामों में जो क्वेश्चन आए हैं आर्थिक समीक्षा के वो रिपीट हुए हैं। तो दोस्तों ये जिम्मेदारी आपकी है कि अब आपको क्या करना चाहिए, कोचिंगों के चक्कर में पढ़ना है या सेल्फ तैयारी करनी है। दोस्तों निःशुल्क तैयारी करवाता हूं मैं, और आप सच में सिलेक्शन लेना चाहते हो जिम्मेदारी के साथ, तो दोस्तों आप GuruGyan Publication यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। और बाकी आपकी मर्जी है, क्योंकि आप स्वतंत्र है। आप जहां भटकेंगे नुकसान आपका पक्का होगा। भटक करके साल दो साल के बाद आओगे, इससे अच्छा अभी ज्वाइन कर लो, ज़िंदगी बन जाएगी। आज का पेपर देखने के बाद मैं गारंटी ले सकता हूं कि कोचिंग वालों की हवा निकल गई। कोचिंग वालों की क्या निकल गई? हवा निकल गई है। आरे मेरा सपन पाठ, मैं तन चाटूं तू मन चाट, ये सभी कोचिंग वालों के साथ हुआ है, ये बात पक्की है। इन्हीं शब्दों के साथ वाणी को विराम दूंगा। थोड़ी देर के बाद में GuruGyan Publication के टेलीग्राम चैनल पर मैं गणित के जो पेपर क्वेश्चन है उनका उत्तर सहित और इस पेपर का उत्तर सहित मैं वहाँ पर डाल दूंगा। अभी के लिए बस इतना ही। चलिए दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ आप मुझे ज़रूर बताएं। यदि अच्छा लगा तो आप अच्छे कमेंट्स ज़रूर करें और मुझे दोस्तों आपकी जो मोटिवेशन जो मिलता है आप लोगों की वजह से, आपके अच्छे कमेंट्स की वजह से, आप जो अपने विचार लिखते हो कमेंट्स में अच्छे अच्छे, उनकी वजह से मुझे मोटिवेशन मिलता है, मैं और अच्छा करने का प्रयास करता हूं। और दोस्तों कम संसाधन में अधिकतम देने का मेरा प्रयास रहता है। मैं चाहता हूं राजस्थान के प्रत्येक बच्चे की जुबान पर ये चीज़ें होनी चाहिए कि क्वेश्चन कहाँ से आते हैं। मेन चीज़ ये है। बहुत सारे बच्चे तो दोस्तों ऐसे ही भटकते रहते हैं, उनको पता ही नहीं होता कि क्वेश्चन आते कहाँ से हैं, पढ़ते रहते हैं पढ़ते रहते हैं, वहाँ से क्वेश्चन आता ही नहीं है। ऐसा क्यों होता है? ऐसे कोचिंग वाले करते हैं। कोचिंग वालों को पैसा कमाना होता है, वो आपको डिस्टर्ब करते हैं, परेशान करते हैं और आप उनके पीछे पड़े रहते हो। दोस्तों बुरा मत मानना, बहुत कुछ कह दिया है, लेकिन सत्य जो होता है ना वो सत्य ही होता है, सत्य को आँच नहीं होती, आप चाहे कुछ भी कहें। दोस्तों मैं इन्हीं शब्दों के साथ वाणी को विराम देता हूं। उम्मीद करूंगा कि आप GuruGyan Publication के टेलीग्राम चैनल पर मुझसे मिलने आओगे। अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं बाद में, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद, थैंक यू।